एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि एक आवाज क्या रही होती है। मेरे पिछले लाइफ में एक रेस्क्यू वर्कर के रूप में काम करते हुए एक्सीडेंट में मेरी मौत हो चुकी थी और मेरी मौत के बाद मैं म्यूटेंट बीस्ट और अवेकन पीपल के फैंटेसी वर्ल्ड में आ गया। ये दुनिया हमारी दुनिया से बिल्कुल अजीब है। यहाँ पे superpowers और सुपर मॉन्स्टर्स रहते हैं और इस लाइफ में मैंने भी अपने पावर्स को अवेकन कर लिया है। इसी के साथ में कॉन्ट्रैक्ट जेम्स के बारे में बताया जाता है। ये कॉन्ट्रैक्ट जेम मेंटल एनर्जी को फिजिकली कंज्यूम करके बनाया गया है और जब टारगेट वॉल्यूंटरीली इस जेम को एक्सेप्ट कर लेगा तो उसकी सोल और कॉन्शियसनेस उसके समनर के जरिए कंट्रोल किया जाएगा। इसी के साथ हम हमारे मेन कैरेक्टर को देखते हैं जो कि उसे जेम को लेते हुए मन ही मन कह रहा होता है, इसमें एक पावरफुल एबिलिटी होनी चाहिए, लेकिन इसमें बहुत सारे खामियां भी है जो कि मुझे साफ दिख रही है। तो उसे देखते हुए वहाँ पे एक लेडी कह रही होती है, Zhang Ping आखिर तुम कर क्या रहे हो? तो उसे देखते हुए हमारा मेन कैरेक्टर Zhang Ping उससे कह रहा होता है, अरे कुछ भी तो नहीं। तो वैसे सोचेंगे आओ क्या तुम्हें कैंडी चाहिए? ये कहते हुए वो उसे जेम को उसकी तरफ देता है। तो उसे देखते हुए सो उसे कह रही होती है, बाहर में जाओ, आकर तुम्हारे जरिए कंट्रोल होना ये कौन चाहेगा। इसी के साथ झांग मनी मन कह रहा होता है, इस चीज में कमी यह है कि मुझे उस क्रीचर को पूरी तरीके से जानना होगा जिसके साथ मैं कॉन्ट्रैक्ट करना चाहता हूँ और इसी के साथ वो भी मेरे साथ कॉन्ट्रैक्ट करने में इच्छुक होना चाहिए। इसी के साथ झांगसू से कह रहा होता है, अरे मैं तो बस मजाक कर रहा था। जहाँ भी वो मनी मन कह रहा होता है, अदरवाइज अगर इसके बिना कोई भी इसे खा लेता है तो कुछ भी नहीं होगा। और इस बॉडी की वजह से इस बॉडी का ओरिजिनल ओनर ऑलमोस्ट मर गया था, लेकिन लकीली मैं इसके बॉडी में आ गया और अपनी मेंटल क्वालिटी के साथ मैं सरवाइव कर गया। तभी सू चिल्लाते हुए कह रही होती है, इतनी जल्दी गिव अप मत करो, ये वर्ल्ड ये बहुत ही बड़ी जगह है और यहाँ पे एक ना एक ऐसा तो क्रीचर होगा जो कि तुम्हारे साथ कॉन्ट्रैक्ट करना चाहेगा। तो उसकी बातें सुनते हुए झांग कह रहा होता है, तुम ये ऐसे कह रही हो जैसे कि ये बहुत ही ज्यादा इजी है, मेरे अलावा ऐसा कौन करने के लिए तैयार होगा। तभी वो मनीमन कहता है, रुको, मेरे अलावा तो क्या मैं ऐसा खुद कर सकता हूँ? इसी के साथ वो उससे कह रहा होता है, अरे हाँ मैंने इसके बारे में पहले क्यों नहीं सोचा। इसी के साथ वो उसे जेम को खा लेता है, जिसे देखते हुए सू काफी ज्यादा घबरा जाती है और उसे कह रहे तो वेट, आखिर ये तुम क्या कर रहे हो? अभी हम देखते हैं कि झांग के अंदर से एनर्जी फ्लो करने लगती है, जहाँ पे उसे देखते हुए सू से कह रही होती है, क्या तुम ठीक हो? तो झांग अपनी आंखें खोलते हुए कह रहा होता है, हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ। सू कह रही होती है, फिर से ऐसे पागलपन हरकत मत करना, खैर मुझे लेट हो रहा है तो इसलिए मुझे डॉर्म में वापस जाना होगा। इसी के साथ मुझे कल सुबह पेट्रोल की रिपोर्ट करनी है, तो इसलिए तुम्हें मेरे लिए इंतजार करने की कोई भी जरूरत नहीं है। तो ये सुनते हुए झांग उससे कह रहा होता है, क्या तुम ग्रेजुएट होने वाले हो? तो वो वहाँ से जाते हुए कह रही होती है, वेल मुझे किताबों से वो सारा का सारा नॉलेज मिल गया है जिसकी मुझे जरूरत है और ये तो बस खुद को और बेहतर बनाने का एक प्रैक्टिस है। तो उसकी बात सुनते हुए झांग मनीमन कह रहा होता है, हाँ पेट्रोल को ज्वाइन करना और इसके घर को प्रोटेक्ट करना ये हमेशा से ही इसका सपना था और अब इसके पास ये करने का फाइनली एक चांस है। तभी सू से कह रही होती है, उदास मत हो, जब तुम एक दिन स्ट्रांग हो जाओगे तो शायद हम एक साथ मिलकर काम कर सकेंगे। इसी के साथ में बताया जाता है झांग की यूजलेस एबिलिटी की वजह से उसे स्कूल में फॉर्मर का काम दिया गया है। हम देखते हैं झांग हंसते हुए क्या रहा होता है, कम ऑन मैं बस कंट्री के साइड जाऊंगा और फार्म करूंगा।
इसी के साथ वो मनी मन कह रहा होता है, ऐसा लग रहा है जैसे हम दोनों एक दूसरे को कभी नहीं देखेंगे। हालांकि ओरिजिनली वो मेरी बचपन की दोस्त है, मतलब मेरी बॉडी के ओनर की बचपन की दोस्त है, और अब ये थोड़ा सा सैड लग रहा है। खैर काश मैं उसे गले लगा पाता। वो ये कह रहा होता कि तभी अचानक से उसकी बॉडी अपने आप जाते हुए सू को गले लगा लेता है, जो कि देखते हुए झांग बहुत ही ज्यादा हैरान होता है और कहता है कि क्या मेरा बॉडी ये अपने आप क्यों चल पड़ा। तभी सू से क्या है तो वेल ठीक है मैं यहाँ से जा रही हूँ। तो उसे देखते हुए झांग कह रहा था ठीक है ठीक है अपना ध्यान रखना। तो उसकी बातें सुनते हुए सू उसकी तरफ देखने लगती है और वहाँ से जाते हुए क्या रही होती है, तुम भी अपना ध्यान रखना। तो उसे देखते हुए झांग अपने आप को देखते हुए क्या रहा होता है, अभी अभी मेरी बॉडी जाने अनजाने में उससे गले लग गई। क्या मैंने सबकॉन्शियसली अपने आप को कमांड दे दिया था या फिर क्या ये कोई कॉन्सिडेंस था? मुझे इसका पता लगाना चाहिए कि मेरे पास कितना कंट्रोल है। और इसी के साथ वो अपने आप को उड़ने के लिए कहता है, जहाँ पे वो उड़ते हुए नीचे गिर जाता है। इसी के साथ वो फिर से दूसरी टेक्निक आयरन माउंटेन लीन टेत्सो जानको का यूज करता है, जहाँ पे वो नीचे गिर जाता है और उठते हुए कह रहा होता है मैं अब और नहीं कर पा रहा हूँ, मैं काफी ज्यादा थक गया हूँ। इसी के साथ वो मनी मन कह रहा होता है अब जो सच है वो लगभग ये है कि मैं अपनी बॉडी से लगभग कुछ भी करवा सकता हूँ, लेकिन सिर्फ तभी जब ये नॉर्मल के रियम से आउटसाइड नहीं जाएगा, जैसे उड़ना या फिर दूसरे स्पीशीज में ट्रांसफॉर्म होना। इसके अलावा कुछ ऐसी एक्शंस भी है जिसका पहले कभी प्रैक्टिस नहीं किया गया है, लेकिन उन्हें मेमोरी से किया जा सकता है। तो अगर थियोरेटिकली कहूँ तो जब तक मेरी बॉडी में फिजिकल फिटनेस मौजूद है तब तक मैं किसी भी मार्शल आर्ट्स को मास्टर कर सकता हूँ, और जब तक मुझे अपनी ताकत को एनहेंस करने का कोई रास्ता मिल जाता है मैं और भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो सकता हूँ। लेकिन अब एक चीज है जिसे मुझे कंफर्म करने की जरूरत है। इसी के साथ हमें अगले दिन कॉलेज का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे वो अपने कैफेटेरिया में बैठा हुआ होता है। वो बहुत ही मुश्किल से अपनी आंखें खोल पा रहा होता है और मनी मन कह रहा होता रुको कि ये कैफेटेरिया है, लेकिन ये काफी ज्यादा दर्दनाक है। मैंने सुबह सुबह अपने आप को रनिंग करने का ऑर्डर दिया था, तो क्या जब मैं सो रहा था तो मेरी बॉडी ट्रेनिंग कर रही थी और सुबह दौड़ रही थी। खैर ये काफी ज्यादा ग्रेट है। कल का आइडिया ये काफी ज्यादा ग्रेट था। मेरी बॉडी मेरे ब्रेन के बिना मेरे कमांड को अच्छे से फॉलो करती है और मुझे नहीं लगता कि कोई भी मेरी ओर अटेंशन दे रहा है। तभी वहाँ पे एक लेडी आती है जो कि देखते हुए सभी लोग कह रहे होते देखो लुओ शिउ वो यहाँ पे है। और एक पर्सन कह रहा होता है हाँ ये तो लुओ शिउ है, वही गॉडेस लुओ शिउ। इसी के साथ हम देखते हैं कि लुओ शिउ वहाँ पे आते हुए सभी लोगों को मॉर्निंग कह रही होती है। तो उसे देखते हुए झांग मनी मन कह रहा होता है लुओ शिउ मुझे याद है कि ये स्कूल की सबसे ब्यूटीफुल लेडी है, लेकिन क्या वो आमतौर पर इतनी जल्दी स्कूल आ जाती है? क्या यह कुछ गड़बड़ तो नहीं? तभी अचानक से उसे कुछ महसूस होता है, जहाँ भी वो कह रहा होता है धत्तेरी की ये क्या बकवास है। इसी के साथ वो अपने सामने एक बड़े से मॉन्स्टर को देखता है, जो कि देखते हुए वो कह रहा होता है कि क्या किसी को भी ये दिख नहीं रहा है, ये लुओ शिउ नहीं है, ये वो बिल्कुल भी नहीं है। इसी के साथ हम देखते हैं कि लुओ शिउ उससे कह रही होती है तुम बिल्कुल भी अच्छे नहीं लग रहे हो, आखिर तुम्हारे साथ क्या गड़बड़ है क्लासमेट Zhang Ping. उसे देखते हुए झांग घबराने लगता है, जहाँ पे लुओ शिउ उसके पास आती है और उससे कह रही होती है क्या तुम बीमार हो?
आखिर तुम इतने अजीब बिहेव क्यों कर रहे हो? उसे देखते हुए झांग मनीमन कह रहा होता है प्लीज़ शांत हो जाओ। और उससे कह रहा होता है मैं मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मुझे कल रात एक बुरा सपना आया था और मैं ठीक से सो भी नहीं सका। खैर एनीवे क्लास के बाद मिलते हैं। मैं क्लास के अंदर जा रहा हूँ और इसी के साथ वो वहाँ से निकल जाता है, जहाँ पे वो लुओ मनीमन कह रही होती है this smell of fear क्या ये मेरी बस इमेजिनेशन थी? आखिर अभी अभी क्या हुआ? दूसरी तरफ़ हम झांग को देखते हैं, जो कि आराम से आगे बढ़ रहा होता है, जहाँ पे वो मनीमन कह रहा होता है, आखिर इस स्कूल में हर जगह म्यूटेटेड बीस्ट क्यों है? कोई उन्हें नोटिस नहीं कर सकता है? या फिर कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं चीज़ों को इमेजिन कर रहा हूँ। क्या उस जेम को खाने के बाद मैं पागल तो नहीं हो गया हूँ? खैर, जल्दी से मुझे टीचर को रिपोर्ट करनी चाहिए। इसी के साथ टीचर के ऑफ़िस में आता है, जहाँ पे वो देखता है कि म्यूटेटेड बीस्ट एक लेडी को खा रहा होता है। जहाँ पे ये देख के वो काफ़ी ज़्यादा घबरा जाता है, जहाँ पे वो चिल्लाते हुए स्कूल के टेरेस पे चले जाता है। जहाँ पे वो घबराते हुए क्या रहा होता है, यहाँ पे यहाँ पे कुछ गलत है, बहुत गलत है। तो आखिर ये कैसी जगह है? क्या ये कोई हेल है? धिक्कार है, मैं कहाँ पे आ चुका हूँ? ये कहते ही वो और एक जेम को बाहर निकालता है और कह रहा होता है, खैर जब मैं इसके बारे में सोचूं तो इस चीज़ को खाने के बाद मैं उन मॉन्स्टर्स को देख पा रहा हूँ। जो भी हो, मुझे नॉर्मल सिचुएशन में फिर से वापस जाना है और इसी के साथ वो और एक स्टोन को खा लेता है, जहाँ पे उसके अंदर से एनर्जी निकलने लगती है, जो कि देखते वो कहता है क्या ये क्या हो रहा है? तब इसे बताया जाता है उसकी अप्राइजल सक्सेसफुल हो चुकी है, जो कि सीन प्लेबैक होती है, जहाँ पे वो देखता है कि उसके सामने कुछ पल पहले जो कुछ भी हुआ था वो सब कुछ वो देख पा रहा है। जहाँ पे वो देखता है कि एक म्यूटेटेड मॉन्स्टर ने एक आदमी को मार डाला। ये देखते हुए वो और भी ज़्यादा घबरा जाता है, जहाँ पे वो हाफते हुए क्या रहा होता है कि क्या क्या मैंने अपनी अप्राइजल एबिलिटी को अवेकन कर दिया है। इसी के साथ वो अपने हाथ को देखता है और कहता है क्या मैंने सच में ये कर लिया है। इसी के साथ हमें उसकी एट्रीब्यूट पैनल दिखाई जाती है Zhang Ping, जो कि समन है और समनर भी Zhang Ping है। इसकी रेस ह्यूमन है और इसकी ग्रेड वन है, जहाँ पे इसकी ग्रोथ वैल्यू थ्री स्टार है, जहाँ पे इसकी कॉन्ट्रैक्ट जेम लेवल वन की है, जहाँ पे इसे बताया जाता है उसकी कॉन्ट्रैक्ट जेम लेवल वन है। जो कि देखते वो मनी मन कह रहा होता है कॉन्ट्रैक्ट जेम के पास भी लेवल है, तो इसका मतलब इफ़ेक्ट और भी ज़्यादा ट्रिगर हो गया है। तभी उसे उसके स्किल के बारे में बताया जाता है एब्सोल्यूट कमांड, जहाँ पे बताया जाता है तुम्हारे पास अपने समन बीस्ट को कंट्रोल करने की पावर है और तुम्हारा ऑर्डर मना नहीं किया जा सकता। और जो कि जान ने अपने साथ ही कॉन्ट्रैक्ट कर लिया है तो इसलिए वो समन भी है और समनर करने वाला भी है। जहाँ पे इसके पास इसी वजह से दो दो एबिलिटी होती है, जहाँ एक समन के रूप में उसे समनर के ऑर्डर को मानना ही होगा, चाहे कुछ भी हो जाए। ये देखते हुए वो कह रहा होता है ये बिल्कुल नई एबिलिटी है जो कि पता नहीं कहाँ से बाहर आ चुकी है, लेकिन ये कमाल का है। इसी के साथ वो फिर से अपने क्लासरूम में चले जाता है, जहाँ पे वो बैठते हुए मनी मन कह रहा होता है चलो आज की करंट सिचुएशन को एनालाइज करते हैं। सबसे पहले मैं तो खुद समन और समनर बन चुका हूँ। दूसरी बात, कॉन्ट्रैक्टर मुझे कंट्रोल कर सकता है, यानी कि मैं खुद अपने आप को कंट्रोल कर सकता हूँ, जिसकी वजह से मेरी बॉडी और स्पिरिट ये बाहरी दुनिया से परेशान नहीं होगा, ना ही एक दूसरे में स्प्लिट हो जाएगा। जहाँ तीसरी बात, पॉइंट टू के एग्जिस्टेंस की वजह से कोई भी इल्यूजन मेरे ऊपर इनएफेक्टिव है, इसीलिए मैं म्यूटेंट बीस्ट का ट्रू फॉर्म आसानी से देख सकता हूँ। इसी के साथ चौथी बात, म्यूटेटेड बीस्ट ज्यादातर स्काई फॉक्सेस होते हैं जिनकी लेवल काफी ज्यादा होती है और मेरी लेवल सिर्फ एक है, तो इसलिए उनके खिलाफ मेरे लिए कोई भी मैच नहीं है। जहाँ ये अपनी परसेप्शन, डिस्टोरेशन, इनेट स्किल का यूज करके भले किसी इंसान को दूसरे इंसान के सामने खा जाए, लेकिन फिर भी उस दूसरे पर्सन को लगेगा कि ये दोनों नॉर्मल इंसान है जो कि आपस में बात कर रहे हैं, इसी वजह से कोई भी उन्हें नोटिस नहीं कर पाएगा। और चूंकि ये एक माइंड कंट्रोल एबिलिटी है तो मुझे याद है कि सो जिंगियो के पास भी माइंड बेस्ड एबिलिटी थी, तो शायद वो कोई एक रास्ता ढूंढ पाए। मुझे उसके पास जाना होगा। इसी के साथ छुट्टी हो जाती है, जहाँ पे वो घर जाने लगता है, जहाँ पे वो बाहर एक लेडी को देखता है जो कि देखते हुए वो मन मन क्या रहा होता है, मुझे एहसास नहीं होता कि स्कूल के बाहर भी इतने सारे म्यूटेटेड बीस्ट है। जहाँ पे वो देखता है कि एक म्यूटेटेड बीस्ट लड़के के साथ घूम रही होती है, जो कि देखते हुए वो मनी मन क्या रहा होता है, आखिर सच में ये कितने सारे हैं, मुझे इनका पता लगाना होगा। और इसी के साथ हम देखते हैं कि वो पेट्रोल हेडक्वार्टर्स में आ जाता है, जहाँ पे एक लेडी उससे कह रही होती है नमस्ते, मैं आपकी कैसी मदद कर सकती हूँ, बताइए आपको क्या काम है। तो उसकी बातें सुनते हुए लिहान उससे कह रहा होता है मैं किसी चीज को खोज रहा हूँ, सो जिंग याओ उसे आज यहाँ पे रिपोर्ट करना था। तो वो उससे कह रहे होते ठीक है प्लीज एक मोमेंट के लिए रुक जाइए। और इसी के साथ हम देखते हैं कि वो भी एक म्यूटेटेड बीस्ट होती है, जिसे देखते हुए झांग एक जगह बैठ जाता है और मयून क्या रहा होता है पेट्रोल में भी स्काई फॉक्सेस मौजूद है, यहाँ तक कि हाई लेवल के अवेकनर्स भी उनके इल्यूजन को देख नहीं सकते हैं। तभी वहाँ पे सो जिंग याओ आती है जो कि उससे कह रही होती है Zhang Ping आखिर तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो। उसे देखते हुए Zhang Ping उठ जाता है और उससे कह रहा होता है मैं बस थोड़ा सा चिंतित था इसलिए मैं तुम्हारे लिए यहाँ पे आ गया। उसकी बात सुनते हुए वो उससे कह रहे होते फाइन, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, खैर ये मेरे टीममेट है और हर कोई मेरे साथ बहुत ही अच्छा मेल खाता है। उसे देखते हुए झांग एक अजीब सा चेहरा बनाता है और कह रहा होता है हाँ ये तो बहुत ही ज्यादा अच्छा है। तो सो उससे कह रही होती है मैं कड़ी मेहनत करूंगी और स्ट्रांग हो जाऊंगी ताकि मैं बाहर जा सकूं और म्यूटेटेड बीस्ट से लड़ सकूं और अपनी मॉम और अपने डैड की मौत का बदला ले सकूं। तो उसकी बातें सुनते हुए वो उससे कह रहा होता अच्छा तो ऐसी बात है। सो उसके पास आ जाती है और उससे कह रही होती है वैसे हमारे पास अभी भी लोगों की कमी है, तो क्या तुम चाहते हो कि मैं तुम्हें भी अपने पेट्रोल में ले लूं? तो ये सुनते हुए वो कह रहा होता नहीं, मेरी एबिलिटी तुम लोगों की मदद नहीं कर सकती है, मैं ज्यादा से ज्यादा खेती ही कर सकता हूँ। तो ये सुनते हुए वो उससे कह रही होती है ये बहुत ही अफसोस की बात है, मुझे तुम्हारे लिए बुरा लग रहा है। तो ये सुनते हुए झांग उससे कह रहा होता है ये देखते हुए कि तुम काफी ज्यादा अच्छा कर रही हो तो मैं अब तुम्हें और परेशान नहीं करूंगा। इसी के साथ वो काफी ज्यादा गुस्सा होता है, जहाँ पे वो जाते हुए मुनिमन कह रहा होता है गुड बाय सू जिंगियाओ। और इसी के साथ हमें पता चलता है कि सू जिंगियाओ और बाकी सभी म्यूटेटेड मॉन्स्टर्स हैं। जहाँ पे वो बाहर जाते हुए कह रहा होता है क्या मजाक है, क्या लोग ये नहीं कहते कि पीएल सिटी में पेट्रोल सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट है? आखिर ये क्या बकवास है, आखिर ये सभी म्यूटेटेड बीस्ट कैसे बन गए, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। सू जिंगियाओ तो आज ही यहाँ पे आई थी, लेकिन फिर भी वो भी एक म्यूटेटेड बीस्ट है। मुझे कुछ समझ ही नहीं आ रहा कि आखिर ये सब क्या हो रहा है। ऐसा लगता है कि सिर्फ स्कूल ही नहीं बल्कि हर जगह स्काई फॉक्स ने घुसपैठ की है, लेकिन पूरा का पूरा सिटी ये सभी लोग म्यूटेटेड बीस्ट में बदल चुके हैं।
आखिर ये सब क्या हो रहा है? इसी के साथ वो अपने सामने देखता है, जहाँ पे सभी के सभी लोग म्यूटेटेड बीस्ट होते हैं, जो कि देखते हुए वो मनी मन कह रहा होता है, मैं अपने अप्राइजल टेक्निक से सब कुछ ढूंढ सकता हूँ। इसी के साथ ज़्यादातर नेचुरल ऑर्डर फॉक्सेस ये इंटरमीडिएट और हाई लेवल्स के बीच होते हैं। लेवल एक से नाइन तक ये एलिमेंट्री लेवल तक होते हैं। लेवल टेन से नाइनटीन तक ये इंटरमीडिएट लेवल के होते हैं और लेवल ट्वेंटी से ट्वेंटी नाइन तक हाई लेवल के होते हैं और लेवल थर्टी से थर्टी नाइन तक एडवांस लेवल के होते हैं। लेकिन एक पेट्रोल टीम जो कि एक लार्ज अमाउंट में हाई लेवल के अवेकेंड है, उनके साथ मेरा कोई भी मैच नहीं है। इसी के साथ दूसरी बात, जिसने लूशियो को मारा, वो सच में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। जहाँ मेरे इंस्टिंक्ट मुझे ये कह रही है कि जिस पल में इस अप्राइजल टेक्निक का यूज़ करूँगा, वो बीस्ट में लोकेशन का पता लगा लेंगे। तो वैसे भी वो एक एडवांस लेवल की अवेकेंड भी हो सकती है या फिर एक किंग लेवल की। और यही वजह है कि वो नेचुरल ऑर्डर फॉक्सेस अवेकेंड लोगों को हराने में कामयाब थे, जो कि उनसे हाई लेवल के थे। खैर ऑर्डिनरी बीस्ट के कंपैरिजन में नॉर्मल ऑर्डर फॉक्सेस की इंटेलिजेंस ज़्यादा हाई होती है और वो खुद को छिपाने में माहिर होते हैं, जो कि उन्हें इंसानों के साथ ब्लेंड होने की और उनके बीच रहने की इजाज़त देता है। लेकिन ये सब सिर्फ़ सतह पर है। वो हमेशा ज़्यादा स्ट्रेंथ वाले टारगेट को प्रायोरिटी देते हैं। या फिर किसी ऐसे पर्सन को टारगेट करते हैं जिसके पास हाई सोशल स्टेटस होती है और बचे हुए जो लोग होते हैं वो बस उनके लिए एक बैकअप फ़ूड सोर्स होता है। और ये बेसिकली एक नेचुरल ऑर्डर फॉक्स के अगेंस्ट सीधे फाइट के लिए मरने की सजा है। लेकिन मैं सिर्फ़ यही बैठकर निर्दोष लोगों को मरते हुए नहीं देख सकता। और अगर सिर्फ़ मैं ही हूँ जो कि ऐसा कर सकता है तो मुझे ऐसा करना ही होगा, चाहे कुछ भी हो जाए। इसी के साथ हम कुछ दिनों बाद रात के चार बजे का सीन देखते हैं, जहाँ पे झांग उठता है और कह रहा होता है, आज मैं काफ़ी ज़्यादा जल्दी उठ चुका हूँ। ऐसा लगता है कि जैसे जैसे मैं स्ट्रॉन्ग होते जाता हूँ, मुझे आराम करने के लिए उतनी ही ज़्यादा कम समय की ज़रूरत होगी। खैर, मैं पिछले कुछ दिनों से ट्रेनिंग कर रहा हूँ और मेरी लेवल वन से लेवल टू हो चुकी है। अब तक मैं सिर्फ़ एक लेवल बढ़ाने में कामयाब हूँ। ट्रेनिंग के अलावा मैं हर दिन जेम्स को जनरेट करता हूँ और उसे कंज्यूम करता हूँ और मुझे उम्मीद है कि मैं पहले जैसी ताकत को हासिल करूँगा। लेकिन जब से मैंने अप्राइजल टेक्निक को ऑब्टेन किया है तब से मैं जो जेम्स को जनरेट करता हूँ, ये कलर लेस हो चुकी है और इन्हें कंज्यूम करने के बाद कोई भी इफ़ेक्ट मुझे महसूस नहीं होता। वैसे गाइस ये जेम इसलिए जनरेट कर पा रहा है क्योंकि ये एक समन भी है। इसी के साथ हम देखते हैं कि आज वो एक पर्पल जेम को जनरेट करता है, जहाँ पे वो कहता है, लेकिन आज आखिरकार मुझे एक कलर जेम मिल चुका है, लेकिन इसे देखने से ही मेरी भूख मिट रही है। मुझे उम्मीद है कि मुझे कोई अच्छा इफ़ेक्ट मिलेगा या फिर कोई अच्छा स्किल मिलेगा। इसी के साथ वो उसे अब्सॉर्ब करने लगता है, जहाँ पे उसे एक नई स्किल मिलती है नाइट वॉकर। तो देखते वो कह रहा होता है जैसे कि एक्सपेक्टेड था, मैंने एक नई टैलेंट को अवेकन किया है और अब से मैं रात के टाइम बाहर जाकर इन्वेस्टिगेट कर सकता हूँ। इसी के साथ हमें नाइट वॉकर के बारे में बताया जाता है, ये एक नाइट विजन है जो कि नाइट टाइम के दौरान यूज़र के प्रेजेंस को रिड्यूस कर देता है और उसकी मूवमेंट स्पीड को बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज कर देता है, जहाँ पे ये उसकी बॉडी वेट को भी कम कर देता है।
इसी के साथ हम देखते हैं कि कॉन्ट्रैक्ट जैम की लेवल भी बढ़ जाती है, जहाँ पे उसकी एक नई टैलेंट एक्टिवेट होती है। ये देखते हुए वो कह रहा होता है कॉन्ट्रैक्ट जैम की एबिलिटी भी लेवल अप हो चुकी है। तो क्या ये मेरे खुद के लेवल से रिलेट करता है? तो क्या इसका मतलब यह है कि हर बार जब मैं अपने लेवल को बढ़ाऊंगा तब मैं एक नए टैलेंट को अवेकन कर पाऊंगा? क्या ये मुझे इनविंसिबल नहीं बनाता? ये तो काफी ज्यादा बढ़िया है। यार अभी मेरे पास टाइम वेस्ट करने का टाइम नहीं है, मुझे यहाँ से आगे बढ़ना होगा। इसी के साथ हम देखते हैं कि वो अपनी नाइट वॉकर इफेक्ट को एक्टिवेट कर देता है और आगे बढ़ते हुए कह रहा होता है चलो इस नए टैलेंट को आजमाते हैं। इसी के साथ वो रात के टाइम दौड़ते हुए अपनी ट्रेनिंग करने लगता है, जहाँ पे वो मनी मन कह रहा होता है ऐसा लगता है कि दिन के कंपैरिजन में मेरी विजन ये और भी ज्यादा बढ़िया हो चुकी है। तभी वो वहाँ पे एक रिंग को देखता है जो कि वहाँ पे गिरा हुआ होता है। ये देखते हुए वो उस रिंग को उठा लेता है और अपने अप्राइजल को एक्टिवेट करता है, जो कि कई बार फेल हो जाती है लेकिन लास्ट में वो एक्टिवेट हो जाती है। इसी के साथ वो उस जगह में कुछ समय पहले हुए घटना का रिप्ले देखता है, जहाँ पे वो एक बड़ी सी फॉक्स को देखता है, जिसे देखते हुए वो कह रहा होता है ये तो वही नेचुरल ऑर्डर फॉक्स लुओ शिउ है। इसी के साथ आखिर वो दूसरा पर्सन कौन है? क्या ये इसी रिंग का ओनर है? इसी के साथ हम देखते हैं कि वहाँ पे जो दूसरा पर्सन होता है वो उससे फाइट करने के लिए रेडी होता है, जहाँ पे झांग कह रहा होता है लेकिन वो जिस लियो शिउ को जानता है वो जरूर इंसान रहा होगा। ऐसा लगता है कि वो लियो शिउ का राइवल है। इसी के साथ हम देखते हैं कि वो जो पर्सन होता है वो लियो शिउ के ऊपर अटैक कर देता है, लेकिन लियो शिउ एक ही अटैक से उसे खत्म कर देता है, जो कि देखते हुए झांग मनीमन कहता है नहीं ये तो इम्पॉसिबल है, लियो शिउ एक ऑर्फन है लेकिन उसकी पर्सनैलिटी की वजह से उसका कोई भी एनिमी नहीं हो सकता। ऐसा लगता है कि जैसे वो लड़का सचमुच इसके बारे में जानता था कि ये कौन है। तो इसका मतलब यहाँ पे सिर्फ एक ही पॉसिबिलिटीज बची है, मेरे अलावा पीएल सिटी में और कोई भी है जो कि इन मॉन्स्टर्स के खिलाफ लड़ रहा है। तभी वहाँ पे एक बीस्ट आता है जो कि आते हुए कह रहा होता है आखिर यहाँ पे कौन है। ये देखते हुए झांग वहाँ से निकल जाता है। अभी वो बीस्ट उसी जगह में आता है जहाँ पे वो रिंग थी, जहाँ पे उस रिंग को ढूंढने लगता है और कहता है वो रिंग वो यहाँ पे नहीं है, जरूर यहाँ पे कोई था लेकिन यहाँ तक कोई भी प्रेजेंस नहीं है, आखिर ऐसा कैसे पॉसिबल हो सकता है? और अगर वो यहाँ से इतनी जल्दी भाग चुका है तो वो जरूर इंटरमीडिएट लेवल या फिर हाई लेवल में अवेकन हुआ होगा। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि झांग एक दीवार के पीछे छुपा हुआ होता है और उसे देखता है, जहाँ पे वो बीस्ट कह रहा होता है खैर मुझे रॉयल हाइनेस को ये इन्फॉर्म करना होगा। तो देखते हुए झांग मनी मन कहता है क्या उसने जानकर रिंग को यहाँ पे छोड़ी थी, लेकिन अगर मैं इसे ऑफिस रखूं तो ये और भी ज्यादा सस्पिशियस हो जाएगा, खैर मैं इसे अपने पास रखूंगा। इसी के साथ हमें सुबह पाँच बजे का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे अभी सनराइज हो रहा होता है, जहाँ पे हम झांग को देखते हैं जो कि कह रहा होता है अभी तक सूरज नहीं निकला है, इसीलिए नाइट वॉकर इफेक्ट ने असैसिनेशन रिंग को मेरी प्रेजेंस के साथ पूरी तरीके से ढक दिया। और यहाँ पे मैं न सिर्फ अपने दम पर अपनी ताकत को बढ़ा सकता हूँ बल्कि मैं इक्विपमेंट्स पर भी भरोसा कर सकता हूँ। तभी अचानक उसे कुछ महसूस होता है, उसे एक आवाज आती है, Zhang Ping Zhang Ping मेरी बात सुनो। तो ये सुनते हुए वो कहता है क्या ये कौन है, तो आखिर यहाँ पे कौन बात कर रहा है? ये कहते ही वो इधर उधर देखने लगता है। इसी के साथ हम देखते हैं कि वहाँ पे एक स्पिरिट होती है, जिसे देखते हुए ऐसा लगता है कि ये सू की स्पिरिट है। जहाँ पे वो कह रही होती है वो लोग यहाँ पे आ चुके हैं। उसे देखते हुए झांग शांत होता है। तभी हम देखते हैं कि वहाँ पे वो मॉन्स्टर्स आ जाते हैं। यहाँ पे वो देखते हैं कि झांग वहाँ पे सोया हुआ होता है, जो कि देखते हैं उनमें से एक मॉन्स्टर कह रहा होता है, क्या ये वही था? खैर अब ये मरने वाला है। ये कहते ही वो उस पर अटैक कर देता है, लेकिन झांग की एक्सप्रेशन बिल्कुल भी चेंज नहीं होती है, जैसे कि मानो उसे कुछ भी नहीं पता। यहाँ पे ये देखते हुए वो मॉन्स्टर मनी मन कह रहा होता है, इमोशन में कोई भी फ्लिकर नहीं है, और अगर ये वही ट्रैश है जो कि कल रात सच में वहाँ से भाग गया था तो वो यहाँ से कूद जाता और अपने लाइफ के लिए स्ट्रगल करता। यहाँ तक कि मैं रिंग को भी महसूस नहीं कर पा रहा हूँ। अभी वहाँ पे और एक मॉन्स्टर कह रहा होता है, तो हाइनेस आखिर आप उसे मार क्यों नहीं देते? ये इंसान वो हर सुबह जॉगिंग करता है, लेकिन आज कुछ ठीक नहीं था। तो उनका लीडर कह रहा होता है, ये वो नहीं है, ये तो बस एक नो वैल्यू वाला फूड है, तो हमें इस तरीके के बेकार से फूड पे टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए, हमें यहाँ से निकलना होगा। इसी के साथ वो सभी वहाँ से निकल जाते हैं। इसी के साथ हम देखते हैं कि झांग की आंखें खुलती है, जहाँ पे वो कह रहा होता है, शिट ये काफी ज्यादा क्लोज था। इसी के साथ हम देखते हैं कि वो रिंग भी बाहर निकल जाती है, जहाँ पे वो कह रहा होता है, शिट मैं तो भूल गया था कि मैं हर सुबह जॉगिंग के लिए जाता हूँ। अच्छी बात यह है कि मैंने खुद को सोने का ऑर्डर दिया था और इसीलिए उन्होंने मुझ पर शक नहीं किया। लेकिन रुको, मुझे लगता है कि मैंने पहले सू जिंगियाओ की आवाज सुनी थी, क्या वो मेरी इमेजिनेशन थी या फिर वो सच में मेरे पास आई थी? लेकिन आखिर मैं इतना ज्यादा सेंटिमेंटल क्यों हो रहा हूँ? मुझे उसका बदला लेने के लिए स्ट्रांग होने की जरूरत है। खैर अभी के लिए मुझे नॉर्मली जीने का नाटक करना होगा ताकि इन सेलेस्टियल फॉक्सेस को मुझ पर शक ना हो। इसी के साथ सीन चेंज होता है। हम कैफेटेरिया में दो लेडी को देखते हैं जो कि आपस में बात कर रहे होते हैं और वो लोग कह रहे होते हैं, क्या तुमने सुना आज सिटी गार्ड को हमारी अकेडमी के पास आधे हिस्से में कटा हुआ एक बॉडी मिला और वो जो बॉडी है वो famous black death star guy का बॉडी था जो कि पीएल सिटी में टॉप असैसिन है। वो लड़का जिसने ओल्ड सिटी लॉर्ड को इंजर्ड कर दिया था। तो उसकी बातें सुनते हुए झांग मनीमन कह रहा होता है, आधे हिस्से में कटा हुआ, क्या ये वही सफेद कपड़े वाला वो इंसान तो नहीं? दूसरी तरफ वो लेडी कह रही होती है, ये पता चला है कि ओल्ड सिटी लॉर्ड के इंजरीज अभी तक पूरी तरीके से ठीक नहीं हुए हैं। उनकी बातें सुनते हुए झांग मनीमन कह रहा होता है, अगर वो ऐसे असैसिनेशन इतनी आसानी से मार गिराते हैं तो उसका मतलब लियोशियो की ताकत जितना मैंने सोचा था उससे कहीं ज्यादा टेरिफाइंग है। लेकिन इस बार वो बॉडी को सबके सामने क्यों दिखा रहे हैं? तो क्या ये सेलेस्टियल फॉक्स के खिलाफ काम करने वाले किसी भी पर्सन के लिए एक वार्निंग मैसेज था? वो लोग जरूर डेफिनेटली अपने सतर्कता को और भी ज्यादा बढ़ाएंगे, इसलिए मुझे अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ इक्विपमेंट ढूंढने की जरूरत है। खैर क्लास खत्म होने के बाद मैं ब्लैक स्मिथ के पास जाऊंगा और फिर इसी के कुछ समय बाद हम देखते हैं कि वो ब्लैक स्मिथ के पास जाता है, जहाँ पे अपने अप्राइजल को एक्टिवेट करता है, जहाँ पे वो देखता है कि उस ब्लैक स्मिथ का ओनर एक म्यूटेटेड फॉक्स है, जो कि देखते वो कह रहा होता है, ऐसा लगता है कि सिटी के सारे black smith shop celestial foxes के जरिए कंट्रोल किए जा रहे हैं। तभी हम देखते हैं कि उसकी एनालिसिस सक्सेसफुल हो जाती है, जहाँ पे हंड्रेड सक्सेसफुल एनालिसिस होने की वजह से उसके एनालिसिस स्किल लेवल अप हो जाती है। इसी के साथ वो उस बीस्ट का पूरा डिटेल देख पा रहा होता है, जहाँ पे वो कहता है इंटरमीडिएट एनालाइज, ऐसा लगता है कि अब मैं अपनी ओपोनेंट की ग्रोथ पोटेंशियल को भी देख सकता हूँ। इसी के साथ हम देखते हैं कि वो ब्लैक स्मिथ उससे कह रहा होता है, कम ऑन लड़के यहाँ पे आओ और वेपन को ले जाओ। जहाँ उससे कह रहा होता है नहीं नहीं मुझे इसकी कोई भी जरूरत नहीं है। इसी के साथ वो मनीमन कह रहा होता है, मुझे एक ऐसी दुकान ढूंढनी होगी जो कि इनके अंडर ना हो, एक ऐसी शॉप जहाँ में टॉप क्वालिटी की स्वाड हो। इसी के साथ वो आयरन सोल ब्लैक स्मिथ शॉप के सामने आता है, जहाँ पे हम शॉप के अंदर देखते हैं, जहाँ पे दो लोग आपस में बात कर रहे होते हैं और वह हँसी मज़ाक कर रहे होते हैं। जहाँ पे एक पर्सन उसके ऊपर चिल्लाते हुए कह रहा होता है, मैं इस स्वॉर्ड को तुम्हें बेचने के लिए आया हूँ और मैं इससे कम दाम में बेचूँगा, तो तुम इसे ले सकते हो। तो ये सुनते हुए वो ब्लैक स्मिथ उसके ऊपर स्मोक करते हुए उससे कह रहा होता है, तुम ये क्या बकवास कर रहे हो? जो कि सुनते हुए वो पर्सन काफ़ी ज़्यादा गुस्सा होता है और उससे कह रहा होता है, क्या तुम बहरे हो या फिर कुछ और? आखिर तुम मेरी बातें सुन क्यों नहीं रहे हो? तभी हम देखते हैं कि वहाँ पे झांग आता है, जो कि स्वॉर्ड को चलाते हुए उसे एनालाइज करने लगता है। ये देखते हुए दूसरा पर्सन काफ़ी ज़्यादा गुस्सा होता है और कहता है, आखिर तुम कौन हो कमीने कहीं के, और तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी चीज़ को चुराने की? ये कहते ही वो उसे छीनने लगता है, जो कि देखते हुए झांग घबराते हुए कह रहा था, रुको, ये स्वॉर्ड। वो ये कह रहा होता है कि तभी हम देखते हैं कि वो स्वॉर्ड टूट जाती है, जहाँ पे झांग कह रहा होता है ये टूट जाएगी। उसे देखते हुए पर्सन काफ़ी ज़्यादा गुस्सा होता है, जहाँ पे वो कह रहा होता है, क्या तुम थोड़े से बी के एल हो क्या? तुमने सब कुछ बर्बाद कर दिया, क्या तुम्हें अंदाज़ा भी है कि आखिर मैं कौन हूँ? इसी के साथ वो अपनी एबिलिटी को एक्टिवेट करता है और आगे बढ़ते हुए उसे कह रहा होता है, मैं जिंगई मार्शल आर्ट्स अकेडमी में मास्टर एम का डायरेक्ट डिसाइबल था, अपने आप को तैयार कर लो, तुम अब मरने वाले हो। ये कहते हुए वो अपने शर्ट को फाड़ते हुए काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ता है और उसके ऊपर चारों ओर से अटैक कर देता है। लेकिन तभी हम देखते हैं कि झांग अपने एक ही थप्पड़ से उसे दूर फेंक देता है, जहाँ पे वो उसे कह रहा होता है, क्या तुम बस इतना ही कर सकते हो? तो आदमी उसे कह रहा होता है, जवान आदमी, आखिर तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? इसी के साथ हम देखते हैं कि झांग उसकी स्टेटस को एनालाइज करने लगता है। यहाँ पे ये जो पर्सन होता है ये लेवल वन का होता है और इसकी रैंक लो अवेकनर की होती है। इसी के साथ इसका नाम लियो बैड गुआ है, जहाँ पे उससे कह रहा होता है, तुम कमी नहीं कहीं के, आखिर तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? तो दूसरी तरफ़ उसकी बातों को इग्नोर करते हुए झांग आगे की तरफ़ बढ़ने लगता है। तो ये मौका देखते हुए लुओ उसकी तरफ़ पंच मारने के लिए आगे बढ़ता है और कहता है, अब ये मेरा चांस है, मैं उसे मार डालूँगा। तभी हम देखते हैं कि झांग उसे फिर से पंच करते हुए उसे नीचे गिरा देता है और कह रहा होता है, क्या तुम मुझ पर सीक्रेट अटैक करने की कोशिश कर रहे थे? आखिर तुम ऐसा डर्टी फाइट कैसे कर सकते हो? तभी वहाँ पे एक पर्सन आती है, मैं बस पाँच मिनट के लिए यहाँ से गई और ये जगह इतनी ज़्यादा लाइवली बन गई, ये बहुत ही ज़्यादा बेकार है। खैर आखिर तुम खुद यहाँ से बाहर निकलोगे या फिर मुझे तुम्हें दरवाज़ा दिखाने की ज़रूरत है? ये कहती वो लुओ की तरफ़ देखने लगती है, जो कि देखते लुओ वहाँ से घबराते हुए निकल जाता है। दूसरी तरफ़ झांग मनीमन कह रहा होता है, बेहतर होगा कि मैं दूसरे दुकान को देखूँ, ये बिल्कुल भी ठीक नहीं लगता। तभी वो लेडी उसके सामने आ जाती है और उससे कह रही होती है, अरे तुम कहाँ जा रहे हो? तुम यहाँ पर रहो, हमें बात करने की ज़रूरत है। उसे देखते हुए झांग घबराने लगता है, जहाँ पे वो उससे कह रहा था कि क्या किस बारे में बात करना है। तो वो लेडी उससे कह रही होती है, मैं बस एक डैमसल हूँ जो कि हर दिन सरवाइव करने के लिए कड़ी मेहनत कर रही है और मुझे अपनी अंकल की देखभाल करनी है जो कि अपनी बेटी के लापता होने के बाद परेशान हो चुके हैं। और तुम्हें देखकर ऐसा लगता है कि तुम्हारी जो बॉडी है वो अच्छी है और तुम्हारी पर्सनैलिटी ये खराब नहीं है, तो बताओ ये कैसा रहेगा। तो उसकी बातें सुनते हुए झांग घबराते हुए कहते कि क्या तुम्हारा मतलब क्या है? तो वो लेडी उससे कह रही होती है, तुम भी यहाँ पर रह के ब्लैक स्मिथ बन जाओ, ये तुम्हारे लिए काफी अच्छा रहेगा, जहाँ पे तुम्हें ओल्ड मैन लियो फेंग की देखभाल करनी है और इस स्टोर को देखना है। ऑफ कोर्स यहाँ पे खाना वाना सब कुछ अच्छा है और इसी के साथ तुम्हें एक अच्छी खासी सैलरी भी मिल जाएगी।
तो उसे देखते हुए झांग मनीमन कह रहा होता है, अगर मैं फॉर्जिंग स्किल सीखने में सक्सेस हो जाता हूँ तो सच में फ्यूचर में मैं इक्विपमेंट पर काफी पैसा बचा सकता हूँ। इसके अलावा ये शॉप उन सेलेस्टियल फॉक्सेस के कंट्रोल पे नहीं है, तो ये मेरे लिए काफी ज्यादा अच्छा है। इसी के साथ वो ब्लैक स्मिथ बनने के लिए एकदम तैयार होता है, जहाँ पे वो कह रहा होता है ठीक है मैं वो आदमी बनने के लिए तैयार हूँ जो कि ब्लैक स्मिथ बनेगा। तो उसकी बातें सुनते हुए चो कुयांग उसे थप्पड़ मारते हुए उसे कह रही होती है, हाँ तुम बिल्कुल एक अच्छे बच्चे हो, जैसे कि मैंने तुमसे एक्सपेक्ट किया था। तो उसकी बातें सुनते हुए झांग घबराते हुए मनी मन कह रहा होता है, सबसे पहले मुझे इसके हाथों से बचना होगा, नहीं तो मैं इसके हाथों ही मर जाऊंगा। इसी के साथ हम कुछ दिनों बाद का सीन देखते हैं, जहाँ पे हम झांग को देखते हैं जो कि फोर्ज कर रहा होता है। तो उसे देखते हुए चो उससे कह रही होती है, अपनी थोड़ी सी और स्ट्रेंथ का यूज करो लिटिल ब्रदर झांगपिंग। उसकी बातें सुनते हुए झांग उससे कह रहा होता है, सिस्टर चो कुयांग क्या ऐसा करना सच में हमारे लिए ठीक रहेगा? तो वो उससे कह रही होती चिंता मत करो, यहाँ पे कोई भी नहीं आएगा, तुम काफी ज्यादा अच्छे कर रहे हो और ये बिल्कुल भी बुरा नहीं लगता। इसी के साथ ये हमारी exclusive skill kneading forging technique है। इसी के साथ इसे तुम्हें डिफरेंट मटेरियल के साथ फ्यूज करना होगा। खैर कुछ पल के लिए यहीं पर रुको, मैं वेयर हाउस में मोल्ड लेने के लिए जा रही हूँ, तब तक तुम मेरा बस वेट करो। इसी के साथ मैं तुम्हें बता दूं, फ्यूल बगल में उस बकेट में है, इसीलिए आग को बुझने मत देना। तो उसकी बात सुनते हुए झांग उसे क्रिएट कर रहा होता है, जहाँ पे वो जो आग होती है वो बुझने वाली होती है। जो कि देखते हुए वो कहते हैं क्या क्या ये फ्यूल है, लेकिन ये आग ये तो बुझने वाली है। तो ऐसे गाइस यहाँ पे फ्यूल का मतलब कोल और आग जलाने वाली चीजों से है, जहाँ पे हम देखते हैं कि उसके पास ढेर सारे कोल होते हैं, जहाँ पे वो फिर से आग जलाता है, जहाँ पे वो उस चीज को एक स्टोव के अंदर रख देता है और कहता है लास्ट में इसे हीट करने के लिए स्टोव में रखने की जरूरत है। तभी अचानक से वहाँ पे एक धमाका होता है, जहाँ पे हम झांग को देखते हैं जिसकी आंखें खुलती है और वो कह रहा होता है क्या मैं मर चुका हूँ। तभी हम देखते हैं कि अचानक से उसके हार्ट में कुछ होता है, जहाँ पे आसपास एक अजीब सी ऑरा या फिर कहो पावर उसके हार्ट के अंदर चले जाती है, जहाँ पे ये देखते वो काफी ज्यादा हैरान होता है। अभी वो देखता है कि आसपास की आग बुझ जाती है। ये देखते वो कह रहा होता है आसपास की आग क्यों बुझ गई है। तभी अचानक से उसके दिल में बहुत ही ज्यादा गर्मी महसूस होती है, जो कि देखते हुए वो कह रहा होता है कि क्या ये तो बहुत ज्यादा गर्म है। इसी के साथ वो उसे एनालाइज करने लगता है, जहाँ पे वो देखता है कि उसकी लेवल अब तक थ्री हो चुकी है, जहाँ पे इसके एट्रीब्यूट्स भी इंक्रीज हो रहे हैं, जो कि देखिए वो कह रहा होता है मेरी ग्रोथ पोटेंशियल फिर से इंक्रीज हो चुकी है और पिछले सिचुएशन को देखते हुए अगर ये मेरा गेस सही है तो एक नई एबिलिटी को अवेकन करने से मेरी ग्रोथ पोटेंशियल ये इंक्रीज हो जाएगी। मतलब कि लेवल अप के बाद मैं एक नई एबिलिटी को पा सकता हूँ और जब तक मैं नई एबिलिटी को अवेकन करता रहूंगा तब तक मेरी ग्रोथ पोटेंशियल ये लिमिटलेस हो जाएगी। इसी के साथ हम देखते हैं कि उसे एक एबिलिटी मिलती है जो कि फायर डिवोरर होती है, जहाँ पे ये देखते हुए वो मनी मन कह रहा होता है जहाँ तक मुझे याद है हर किसी के ग्रोथ पोटेंशियल की एक लिमिट होती है, तो क्या ऐसा तो नहीं कि मैं ही सिर्फ एक ही पर्सन हूँ जो कि मल्टीपल एबिलिटीज को अवेकन कर सकता है। तो क्या ये फायर डिवोरर था जिसने अभी अभी सारे के सारे फायर को अब्सॉर्ब कर लिया? और अगर पहले के बारे में सोचूं तो आज सुबह पहले से ही मैं लेवल थ्री में पहुंच चुका था। इसी के साथ मैंने लेवल थ्री के जेम को भी अब्सॉर्ब कर लिया था, लेकिन आखिर ये एबिलिटी शाम को ही एक्टिवेट क्यों हुई? क्या इसके लिए किसी सर्कमस्टेंसेस या फिर शर्त की जरूरत है। अभी हम देखते हैं कि वहाँ पे चो आ जाती है और इससे क्या रही होती है, क्या हो गया यहाँ पे, आखिर यहाँ की हालत कैसी है? रुको, क्या तुमने स्कारलेट सरपेंट स्केल को स्टोव में फेंक दिया? इससे सिर्फ विस्फोट होगा, मैं तुम्हें ये बताना भूल गई थी। तो उसकी बातें सुनते हुए वो कह रहा होता है लेकिन सिस्टर कियांग घर को बहुत ही ज्यादा डैमेज पहुंचा है। तो वो उससे क्या ही होती है, अगर तुम ये बात कह पा रहे हो तो इसका मतलब तुम बिल्कुल ठीक हो और यही सबसे अच्छी बात है। लेकिन आखिर तुमने ये आग कैसे बुझाई? स्कारलेट सरपेंट स्केल के जरिए जलने वाली जो आग है उसे बुझाना इतना ज्यादा आसान नहीं है। तो ये सुनते हुए वो कह रहा होता है ये तो एक लंबी कहानी है। तभी चो अपने सामने उस मटेरियल को देखता है जो कि देखते हुए वो कह रही होती है मटेरियल का फ्यूजन ये काफी ज्यादा अच्छा हुआ और ऐसे रिजल्ट को रिक्वायर करने के लिए एक्सट्रीम टेम्परेचर की जरूरत होती है। ये कहते ही वो उसे लेती है और उस वेपन बनाने वाले बॉक्स के अंदर डालती है और उससे कह रही होती है तुम बहुत ही ज्यादा टैलेंटेड हो और तुम्हारे करंट परफॉर्मेंस पर पूरा का पूरा स्कूल ही ब्लाइंड है, तुम तो अभी भी किसी थ्री बिग ऑर्गेनाइजेशन में ज्वाइन हो सकते हो। तो ये सुनते हुए वो उससे कह रहा होता है सिस्टर कुयांग, सभी ने हमेशा सिटी गार्ड और इन्वेस्टिगेशन टीम को थ्री बिग ऑर्गेनाइजेशन क्यों कहा? मुझे तो बस इन दोनों ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पता है, लेकिन आखिर वो तीसरा ऑर्गेनाइजेशन वो क्या है? दूसरी तरफ हम देखते हैं कि चो एक वेपन बना लेती है जहाँ पे वो कह रही होती है पीएल सिटी सच में थर्ड ऑर्गेनाइजेशन का एक हिस्सा है। हालांकि ऑर्गेनाइजेशन को क्या कहा जाता है या क्या करता है इसके बारे में कोई भी नहीं जानता। तो वैसे Zhang Ping, क्या तुम पहले इक्विपमेंट खरीदने की कोशिश कर रहे थे? अगर तुम्हें कोई भी दिक्कत ना हो तो तुम इस वेपन को ले सकते हो। इसी के साथ वो उसे उस डैगर को देती है जो कि देखते झांग कह रहा होता है ये तो बहुत ही ज्यादा अच्छा डैगर है, क्या ये एक्सपेंसिव नहीं है? इसी के साथ हमें बताया जाता है ये जो डैगर है ये ब्यूटी टीयर है। तो वो उससे कह रही होती है हाँ मार्केट रेट में इसकी जो कॉस्ट है ये लगभग हंड्रेड थाउजेंड डॉलर है। तो ये देखते हुए झांग काफी ज्यादा घबरा जाता है, जहाँ पे वो चिल्लाते हुए क्या रहा होता है धिक्कार है, क्या मेरे जैसा कोई पर्सन जिसका मंथली अर्निंग थ्री थाउजेंड डॉलर है क्या वो कभी भी ये रख सकता है? तो ये सुनते हुए वो उससे कह रही होती है अरे तुम बस इसे अपने इम्प्रूवमेंट के रूप में ले सकते हो। खैर अभी मेरा एक मिशन है तो मैं पहले वहाँ पे जाऊंगी, लेकिन अगर तुम स्कूल नहीं जाओगे तो क्या तुम ठीक रहोगे? तो ये सुनते हुए वो क्या रहा होता है चिंता मत करो, मैंने पहले से ही ग्रेजुएशन पूरी कर ली है। तो वो उससे कह रही होती ठीक है तो फिर अपना ख्याल रखना और उस बूढ़े आदमी का भी ख्याल रखना। तो उसकी बातें सुनते हुए झांग मनीमन क्या रहा होता है हालांकि ये ब्लैक स्मिथ शॉप ये सेलेस्टियल फॉक्सेस के निशाने पर नहीं है और ऐसा इसलिए है क्योंकि ये बिजनेस के लिए नहीं खुली है, लेकिन अभी जो भारी हंगामा हुआ है उससे ये उनका ध्यान अट्रैक्ट कर सकता है। और चूंकि अब रात का समय है तो मैं अपने नाइट वॉचर स्किल के साथ यहाँ पे चारों ओर चेक करने के लिए जा सकता हूँ। इसी के साथ वो बाहर जाता है जहाँ पे हम एक बच्ची को देखते हैं जो कि झूला झूल रही होती है और ये कोई मामूली बच्ची नहीं बल्कि ये एक सेलेस्टियल फॉक्स है जिसकी लेवल थ्री है। जहाँ पे से देखते हैं झांग मनीमन कह रहा होता है मैं पहली बार एक सेलेस्टियल फॉक्स को इतने लो लेवल पर देख रहा हूँ, इसकी लेवल बिल्कुल मेरी तरह है और इसी के साथ मेरे पास इक्विपमेंट भी है तो मुझे इसके खिलाफ जीतना ही होगा। हालांकि शहर के भीतर सिटी गार्ड पूरी तरीके से नीचे गिर चुका है तो इसीलिए बाहर से कोई भी इन्वेस्टिगेशन टीम यहाँ पे आएगी नहीं। और अगर मैं एक सेलेस्टियल फॉक्स के लाश को उनके पास दे दूं तो शायद मैं हायर मैनेजमेंट का अटेंशन अट्रैक्ट कर सकता हूँ। ये कहती वो आगे बढ़ता ही है कि तभी अचानक से उसका एक हाथ फ्रीज हो जाता है, जहाँ पे एक आवाज उससे कह रही होती है, क्या तुम बच्चे पर हमला करने का प्लान बना रहे हो? हिलना मत, नहीं तो मैं तुम्हें मार डालूंगा। उसे देखते हुए झांग काफी ज्यादा घबरा जाता है। इसी के साथ उस पे अटैक होता है, जहाँ पे वो झांग को फ्रीज कर देती है, जहाँ पे वो आवाज उससे कह रही होती है, हमला करने के बारे में सोचना भी मत। जो कि देखते हुए झांग मनी मन कह रहा होता है, ये लेडी ये तो मुझसे कई ज्यादा पावरफुल है, मेरी नाइट वॉकर की एबिलिटी और इसी के साथ असैसिनेशन रिंग उसके अगेंस्ट यूजलेस है। ऐसा लगता है कि वो बहुत ही ज्यादा पावरफुल है। तभी वो लेडी उसके पास आती है और उससे कह रही होती है, अगर तुम मरना नहीं चाहते हो तो मुझसे ऑर्फनेज ट्रेनिंग ग्राउंड में आके मिलो। जो कि देखते हुए झांग काफी ज्यादा हैरान होता है, जहाँ पे वो मनी मन कहते हैं क्या ऑर्फनेज ट्रेनिंग ग्राउंड। तभी वो जो लेडी होती है वो वहाँ से गायब हो जाती है, जो कि देखते हुए झांग मनी मन कह रहा होता है वो यहाँ से चली गई है। ऐसा लगता है कि वो इन सेलेस्टियल फॉक्सेस के साथ नहीं है, या फिर ये भी पहले ही मर चुकी है। इसी के साथ वो उसी ऑर्फनेज ग्राउंड के सामने चले जाता है, जहाँ पे वो कह रहा होता है, मैं इसी ऑर्फनेज में बड़ा हुआ हूँ, मैं अपने बचपन में सड़क के इस पार वाले ग्राउंड में ट्रेनिंग करता था, तो इसीलिए मैंने उस पार्क का नाम ऑर्फनेज ट्रेनिंग ग्राउंड रखा। लेकिन क्या वो लेडी मुझे जानती है? आखिर वो इस सीक्रेट के बारे में कैसे जानती है? इसी के साथ वो अंदर जाता है, जहाँ पे मनी मन कह रहा होता है, सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि वो मुझे लगातार देख भी रही थी, इसीलिए जैसे ही मैं कुछ करने वाला था उसने मुझे वही रोक दिया। ऐसा लगता है कि जरूर वो किसी वजह से मुझे यहाँ पे लेके आई हुई होगी। तभी वो देखता है कि उसके सामने एक मॉन्स्टर आता है, जो कि देखते हुए वो कहते हैं क्या एक म्यूटेड बीस्ट। इसी के साथ वो अपने एनालिसिस को एक्टिवेट करता है, जहाँ पर उसे पता चलता है ये जो म्यूटेंट बीस्ट है ये आर्मर्ड वेनम टेल रैट है, जो कि एक लो रैंक का म्यूटेटेड बीस्ट है, जिसे देखते हुए वो मनी मन क्या रहा होता है, ये मुझसे दो लेवल ऊपर है, इसीलिए मुझे सावधान रहना चाहिए, मुझे धीरे धीरे पीछे हटकर इससे बचना चाहिए। ये कहते हुए वो भागने का प्लान बना रहा होता है। तभी वो अपने डैगर को बाहर निकालता है और मनी मन क्या रहा होता है, नहीं मैं यहाँ से भाग नहीं सकता, मुझे इससे निपटना होगा, वैसे भी ये बस एक म्यूटेंट बीस्ट है और कुछ नहीं, तो मैं इसे हरा सकता हूँ। इसी के साथ वो उसी वेपन को बाहर निकालता है, जो कि ब्यूटी स्टीयर होता है, जहाँ पे वो आगे बढ़ते हुए क्या रहा होता है, मैं इसे जीत सकता हूँ। वो सभी वेब नॉवेल्स जो कि मैंने अपने पिछले लाइफ में पढ़े थे, उन सभी वेब नॉवेल्स में मेन कैरेक्टर को जैसे ही पावर मिलती है वही कॉम्बैट एक्सपर्ट बनता है। हो सकता है कि मेरे पास फाइट करने का कोई भी एक्सपीरियंस ना हो, लेकिन मैं Zhang Ping के समन किए गए बीस्ट को ऑर्डर दे सकता हूँ। तभी वो बीस्ट काफी तेजी से घूमते हुए उस पर अटैक कर देता है, लेकिन वो काफी मुश्किल से उसके अटैक को काउंटर करता है। जहाँ पे इस बीस्ट का जो आर्मर होता है वो काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, जिसकी वजह से उसे बहुत ही ज्यादा दिक्कत आ रही होती है। जहाँ पे वो कह रहा होता है, इसका आर्मर तो बहुत ही ज्यादा मोटा है, मेरा ये डैगर ये इसे तोड़ नहीं सकता, मुझे कुछ भी करके इसे दूर हटाने की जरूरत है। और इसी के साथ वो उसे दूर फेंक देता है। तभी वो बीस्ट अपने टेल से उसके ऊपर काफी सारे अटैक करता है, जहाँ पे हम देखते हैं कि झांग उसे काफी मुश्किल से डॉज कर रहा होता है। जहाँ पे वो पीछे हटते हुए मनी मन कह रहा होता है, इसकी आंखें वो एकमात्र ऐसी जगह है जहाँ पे इसके आर्मर नहीं है, तो ये शायद इसका वीक स्पॉट होना चाहिए। लेकिन जब ये अपने बचाव के लिए एक गेंद की तरह बन जाता है तो इससे निपटना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। मुझे किसी भी तरह इसके आंख को निशाना बनाना है। और इसी के साथ वो अपनी फायर डिवोरर स्किल को एक्टिवेट करता है, जहाँ पे वो आगे बढ़ते हुए मन कह रहा होता है, first command pearl fist red buster style. मैंने कभी नहीं सोचा था कि पियर फिस्ट के हिस्ट्री के वो बोरिंग लेसन अभी काम आएंगे। ये कहते हुए वो काफी तेजी से आगे बढ़ता है और उस मॉन्स्टर के अटैक को डॉज करते हुए उसके ऊपर अटैक कर देता है, जहाँ पे वो अपनी फायर डिवोरर को भी एक्टिवेट करता है और उसे हीट करते हुए अपने डैगर को गर्म कर देता है, जहाँ पे वो मनी मन कह रहा होता है, अब ये मेरा चांस है, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। इसी के साथ वो उस पर अटैक करते हुए उसे खत्म कर देता है, जिसकी वजह से उसके लेवल थ्री से फोर तक पहुंच जाती है और इसी के साथ उसके एट्रीब्यूट भी काफी तेजी से बढ़ने लगते हैं। जहाँ पे ये देखते हुए वो कह रहा होता है, ये तो कमाल का था, ट्रेनिंग के कंपैरिजन में रियल कॉम्बैट में लेवल काफी तेजी से बढ़ती है। लेकिन जरा सोचो, वेनम टेल का यहाँ पर अपीयर होना ये काफी ज्यादा अजीब है। ऐसा लगता है कि जैसे ये कोई सोची समझी चाल थी। तो वैसे भी सेलेस्टियल फॉक्सेस के अलावा सिटी वॉल के अंदर कोई भी म्यूटेंट बीस्ट नहीं होना चाहिए। तभी अचानक एक अजीब से शैडो उसके करीब बढ़ती है और उसे अपने अंदर अब्सॉर्ब करने लगती है, जहाँ पे वो उसे अपने अंदर खींच लेती है। जो कि देखते जांग बहुत ही ज्यादा हैरान होता है। तभी एक लेडी उससे कह रही होती है, मैं तुम्हें पाँच मिनट दूंगी। जो कि देखते जांग मनी कहता है, ये आवाज ये तो उसी लेडी की है। तभी हम देखते हैं कि उसके सामने वही लेडी आती है जो कि उससे कह रही होती है, प्रूफ करो कि तुम एक ह्यूमन हो। उसकी बात सुनते हुए जांग कहते हैं क्या क्या मैं ये प्रूफ करूँ कि मैं एक ह्यूमन हूँ? लेकिन मैं तो एक ह्यूमन हूँ, आखिर ऐसे कैसे प्रूफ करूँ? क्या इसका मतलब ये तो नहीं कि उसने नोटिस कर लिया है कि सिटी वॉल के अंदर काफी सारे म्यूटेटेड बीस्ट छिपे हुए हैं, लेकिन वो उन्हें पहचान नहीं पाई है, इसलिए वो मुझसे खुद ये साबित करने के लिए कह रही है। या फिर हो सकता है कि उसे मुझ पर पहले से ही शक हो गया हो जब मैं उस छोटे से नेचुरल ऑर्डर फॉक्स की तरफ कदम बढ़ाने वाला था। इसी के साथ वो उसे कह रहा होता है, क्या तुम मुझे कुछ हिंट दे सकते हो? इसी के साथ वो मन ही मन कह रहा होता है कि इसका मतलब ये तो नहीं कि वो पॉइजन टेल रेड वो बस इसका एक टेस्ट हो। तभी वो लेडी उससे कह रही होती है, तुम्हारे पास बस चार मिनट ही बचे हुए हैं। जो कि देखते झांग अपने अप्राइजल इफेक्ट को एक्टिवेट कर रहा होता है, लेकिन वो हर बार फेल जाता है, जहाँ पे वो अप्राइजल इफेक्ट 999 टाइम्स फेल चले जाता है। जहाँ पे वो लेडी उससे कह रही होती है, तुम्हारे पास बस दो मिनट ही बचे हुए हैं। तभी वो अप्राइजल सक्सेसफुल हो जाता है और इसी के साथ झांग उसकी स्टेटस विंडो देख पा रहा होता है, जहाँ पे उसे पता चलता है कि इस लेडी का नेम लियो शीशान है और ये एक ह्यूमन है जिसकी ग्रोथ फाइव स्टार है और ये एक हाई रैंक अवेकन्ड है और इसकी लेवल 28 है, जो कि देखते हुए वो काफी ज्यादा हैरान होता है। जहाँ पे मनी मन कहता है, ये तो बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, इसकी लेवल 28 है। इसमें कोई भी हैरानी की बात नहीं है कि आखिर उसमें अप्राइजल इफेक्ट क्यों नहीं वर्क कर रहा था। और नाइट वॉकर इसी के साथ असैसिनेशन रिंग भी उसके खिलाफ यूजलेस थी। क्या ये मेन ऑर्गेनाइजेशन के दूसरे पेट्रोल स्क्वाड या फिर इन्वेस्टिगेशन स्क्वाड से तो नहीं? तभी लियो उससे कह रही होती है, बस अब एक मिनट बचे हैं, जल्दी मुझे बताओ। तो इसकी बातें सुनते हुए झांग उससे कह रहा था, रुको, अगर तुम इस छोटे से पार्क को ट्रेनिंग ग्राउंड कह रहे हो तो इसका मतलब तुम उसे सेम ऑर्फनेज में थे जिसमें मैं था, है ना?
इसी के साथ वो महिमन कह रहा होता है, लेकिन मुझे लियो शीशा नेम का कोई भी ऑर्फनेज याद नहीं है, और अगर ये उसी प्लेस से थी तो शायद उसने अपना नेम बदल लिया होगा। इसी के साथ उससे कह रहा होता है, क्या तुम लियो टोरेन हो? नहीं, शायद तुम लियो यूशो हो, या फिर लियो यूशेंग, या फिर हो सकता है कि तुम लियो जिंगयू या फिर लियो सीसी हो। उसकी बात सुनते हुए वो काफी ज्यादा कंफ्यूज होती है और उसके ऊपर अटैक कर देती है, जहाँ पे वो उसे कह रही होती है, तुम प्रूव नहीं कर पाए हो कि तुम एक ह्यूमन हो, अब तुम्हें मरना होगा। जांग उसके रिएक्शन को देखते हुए मनीमन कह रहा होता है, उसकी रिएक्शन से पता चलता है कि वो लियो सीसी है, वो मुझसे तीन साल बड़ी है और जब मैंने पीएल एकेडमी में एडमिशन लिया तो लियो सीसी ऑलरेडी ग्रेजुएट हो चुकी थी, जहाँ पे इन्वेस्टिगेशन स्क्वाड में शामिल हो चुकी थी। तो मुझे कुछ ऐसा बताना होगा जिसके बारे में मैं ही जानता हूँ। इसी के साथ वो पहले की बातें याद करता है, जहाँ पे लियो सीसी या फिर कहो शीशान उसे ट्रेनिंग दे रही होती है, जहाँ पे वो उसे कह रही होती है, इस मूव को earth shattering CC invincible fist कहा जाता है, तो ये याद रखो कि इसे कैसे किया जाता है। उसे देखते हुए झांग काफी ज्यादा खुश हो रहा होता है। इसी के साथ प्रेजेंट में देखते हैं जहाँ पे झांग उसी मूव को यूज करता है और उसे कह रहा होता है, फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म, इसी के साथ third form, earth shattering CC invincible fist. मुझे इसे हमेशा याद रखना था, है ना। तो उसके बाद सुनते हुए लियो शर्माने लगती है, अजीब सी हरकत करने लगती है। तो उसे देखते हुए झांग उससे कह रहा होता है, क्या आप सचमुच वही सिस्टर सीसी हो? तभी लियो से कह रही होती है, ठीक है ठीक है, सेकंड क्वेश्चन, अकेडमी में मिली इंफॉर्मेशन के बेस पर तुम्हारी एबिलिटी कॉन्ट्रैक्ट जैम है, जहाँ पर तुम्हें बहुत ही ज्यादा बेकार माना जाता है क्योंकि तुम इसे एक्टिवेट करने की रिक्वायरमेंट को फुलफिल नहीं कर पाए। वेल आखिर इस दौरान तुम क्या कर रहे थे? तो उसकी बातें सुनते हुए झांग से क्या रहा होता है, दो सप्ताह पहले मैंने कॉन्ट्रैक्ट जैम को कंज्यूम कर लिया और एक समन बीस्ट बन गया और अब मैं खुद को कंट्रोल कर सकता हूँ, जो कि मुझे म्यूटेटेड बीस्ट के इल्यूजन और उनके एक्सपोज डिस्गाइज से इम्यून करती है। और मेरी रिसेंट इन्वेस्टिगेशन के बेस पर करंटली सिटी के अंदर एक बहुत ही बड़ी अमाउंट में नेचुरल ऑर्डर फॉक्सेस है और मुझे शक है कि पूरे के पूरे ट्राइब ने पियर सिटी में अटैक किया है। तो उसकी बात सुनते हुए लियो काफी ज्यादा हैरान होती है, जहाँ पे झांग उससे कह रहा होता है और एक कॉमन टैलेंट जो कि वो पोजेस करते हैं वो कॉग्निटिव डिस्टॉर्शन है। उसकी बात सुनते हुए लियो से कह रही होती है, क्या तुम सच बोल रहे हो? तो झांग उससे कह रहा होता है, हैप्पी बिजनेस डिस्ट्रिक्ट में वानशेंग ब्रेकफास्ट स्टोर का फीमेल बॉस और जुआन फर्नीचर का ओनर, इसी के साथ वो छोटे से नेचुरल ऑर्डर फॉक्स जिस पर अटैक करने से तुमने मुझे रोक दिया, वो सभी लो लेवल के नेचुरल ऑर्डर फॉक्स है, तुम खुद जाके उन्हें वेरीफाई कर सकते हो। तो उसकी बात सुनते हुए वो उससे कह रही होती है, तो फिर यहीं पर ही रुको, मैं जल्दी यहाँ पर वापस आ जाऊंगी। इसी के साथ वो अपने साथी से कांटेक्ट करते हुए कह रही होती है, जिनवो क्या तुम्हें लगता है कि ये इन्फॉर्मेशन भरोसे के लायक है? तो ये सुनते हुए जिनवो कह रहा होता है, सबसे पहले हम इसकी जांच करेंगे। वैसे पीएल सिटी के आसपास नेचुरल ऑर्डर के फॉक्सेस अभी तक कभी भी नहीं पाए गए हैं, लेकिन इस कॉग्निटिव डिस्टोर्शन एबिलिटी की रिपोर्ट सामने आई है जो कि Zhang Ping के डिस्क्रिप्शन से बिल्कुल मेल खाती है। इसी के साथ मैंने पहले ही अपने लोगों को सीक्रेटली पास ही के दो लोगों को कैप्चर करने के लिए भेज दिया है और वो लोग जल्दी वापस आ जाएंगे। वो ये कह रहा होता है कि तभी अचानक से उसके पीछे से एक बड़ा सा ब्लास्ट होता है। यहाँ पे ये देखते हुए वो कहता है, अभी अभी यहाँ पे क्या हुआ?
तभी वो देखता है कि उसके दोनों साथी वहाँ से भागते भागते उसकी तरफ आ रहे होते हैं, जहाँ पे वो लोग कह रहे होते लीडर ये ब्रेकफास्ट स्टोर की फीमेल बॉस है। और जैसे ही हम वहाँ से बाहर निकले वो पागल हो गई और उसने हमारे ऊपर अटैक करना शुरू कर दिया। इसी के साथ हम देखते हैं कि वो लेडी उनके पीछे पीछे आ रही होती है, जहाँ पे वो काफी तेजी के साथ जिनबो पर अटैक कर देती है, लेकिन जिनबो अपने एक ही पंच के साथ उसे खत्म कर देता है और कह रहा होता है ये कितना ज्यादा एरोगेंस था, ऐसा लगता है कि वो जानकारी वो लेजिटमेंट है। तो आखिरकार हमें समझ में आ गया है कि हमारे दुश्मन कौन है। इसी के साथ वो बाकी लोगों को कह रहा होता है दूसरे टीम को इन्फॉर्म करो और जल्दी से उन्हें टारगेट को एलिमिनेट करने के लिए कहो। इसी के साथ सीन चेंज होता है, हम पीएल एकेडमी में लुओ शियो को देखते हैं जो कि आराम कर रही होती है। तभी अचानक से उसे कुछ महसूस होता है और वो वहाँ से कूदते हुए वहाँ से निकल पड़ती है, जहाँ पे वो कह रही होती है यूजियो वो मर चुकी है, किसी ने सिटी के बाहर यूजियो को मार डाला है, आखिर वो कौन है? हैप्पी बिजनेस डिस्ट्रिक्ट में और एक की मौत हो चुकी है, ये सब क्या हो रहा है? जो भी हमें मार रहा है क्या तुम हमें तुरंत मार डालोगे और हमारे आइडेंटिटी को ऐसे ही दबा दोगे? खैर मैं उस पर्सन को नहीं छोड़ूंगी। और इसी के साथ वो अपने ट्रू फॉर्म को बाहर निकालती है। सीन चेंज होता है, हम डार्क रूम स्पेस के अंदर देखते हैं, जहाँ पे झांग लियू से कह रहा होता है क्या तुमने चेक किया? तो वो उसे कह रही होती है हाँ, लेकिन हम अभी भी श्योर नहीं है। वैसे भी सेलेस्टियल फॉक्स के इल्यूजन देखने की तुम्हारी एबिलिटी, अगर ये एक ट्रैप हुआ तो क्या होगा? यही वजह है कि तुम हमारे आंखों के नीचे रहोगे। खैर अभी के लिए हमें तुम पर थोड़ा सा भरोसा है, इसी वजह से हमारी आंख तुम पर होगी और इसलिए मैं सीक्रेटली तुम्हारी रक्षा करूंगी। तो अगर तुम्हें कोई भी सुराग मिले तो मुझसे कांटेक्ट करना। तो उसकी बातें सुनते हुए झांग कह रहा होते क्या प्रोटेक्शन, ठीक है अगर हम इससे सेलेस्टियल फॉक्सेस से निपट सकते हैं तो ये बिल्कुल बढ़िया है। लियू उसे एक जेड पेंडेंट देती है और उसे कह रही होती है इसे रख लो, ये जेड पेंडेंट पेरिस से आया है जिसे कोल्ड जेड कहा जाता है। इसी के साथ अगर तुम खतरों का सामना करते हो तो बस इस कोल्ड जेड को आग के अंदर डाल देना, तो मेरे पास जो जेड मौजूद है वो गर्म हो जाएगी और मुझे पता चल जाएगा और ये मुझे तुम्हारी कंडीशन के बारे में बता देगा। मैं जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी तुम्हारे पास पहुंच जाऊंगी। इसी के साथ मैं तुमसे अभी भी कह रहा हूँ, जब सुरक्षा की बात आती है तो तुम्हें कभी भी किसी और पर पूरी तरीके से भरोसा नहीं करना चाहिए। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि झांग उसे गर्म करने लगता है, जहाँ पे वो कह रहा होता है मैं मार्शल आर्ट सीखने के बारे में सोच रहा था, शायद मैं एक स्कूल ज्वाइन कर लूँ, लेकिन मेरे पास ट्यूशन फीस नहीं है। तो लियो से कह रही होती है मैं ऑर्गेनाइजेशन से तुम्हारी रिक्वेस्ट करूंगी, तब तक के लिए तुम कोई सूटेबल मार्शल आर्ट स्कूल ढूंढ लो। इसी के साथ हमें कुछ दिनों बाद का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे हम झांग को देखते हैं जो कि आगे बढ़ते हुए मनी मन कह रहा होता है इन दोनों सेलेस्टियल फॉक्सेस ये काफी ज्यादा कम हो चुके हैं, ऐसा लगता है कि वो प्योर स्क्वाड बहुत ही ज्यादा अच्छा काम कर रही है। इसी के साथ सिस्टर लियू सीसा ने मुझे अपनी आइडेंटिटी नहीं बताई है, मुझे लगता है कि वो मुझ पर उतना ज्यादा भरोसा नहीं करती है। मैंने कभी नहीं सोचा था कि वो एक प्योर स्क्वाड की मेंबर थी, लेकिन आखिर उन्हें पता कैसे चला कि पीएल सिटी में पहली बार उन चीजों ने घुसपैठ की है। खैर जो भी हो, जब तक मैं सेलेस्टियल फॉक्सेस को मारने के लिए उनकी मदद कर सकता हूँ तब तक कुछ भी मैटर नहीं करता।
और इसी के साथ वो मुझे तुरंत टेन थाउज़ेंड पीएल्स कॉइन दे देंगे। तो ये मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। तभी हम वहाँ पे एक लेडी को देखते हैं जो कि सभी लोगों से कह रही होती है, क्या कोई मार्शल आर्ट सीखना चाहता है? क्या कोई द बीस्ट किंग फीस्ट सीखना चाहता है? तो उसे देखते हुए झांग उसके पास जाता है और उसे कह रहा होता है, चलो मुझे ये देखने दो। इसी के साथ वो उसी मार्शल आर्ट के फॉर्म को देखता है, जहाँ पे उसकी प्राइस को देखते हुए कह रहा होता है, ऐसा लगता है कि ये इतना ज़्यादा चीप नहीं है, लेकिन क्या पता ये मेरे लिए सही भी हो सकती है। अभी वो लेडी उससे कह रही होती है, ये पैसा खर्च करने के बिल्कुल लायक है। हमारे बीस्ट किंग फ़िश टेक्निक्स पूरे पीएल सिटी में बहुत ही ज़्यादा फ़ेमस है। तो उसकी बात सुनते हुए झांग थोड़ा सा परेशान होता है, जहाँ पे वो लेडी उससे कह रही होती है, अगर तुम्हें मुझ पर यकीन नहीं है तो मैं तुम्हें परफॉर्म करके दिखा सकती हूँ। इसी के साथ वो बीस्ट किंग फिस्ट को परफॉर्म करते हुए कह रही होती है, द बीस्ट किंग फिस्ट के फ़र्स्ट थ्री फॉर्म, पहला एप किंग स्टाइल, दूसरा जायंट क्रोकोडाइल स्टाइल और तीसरा फिनिक्स टैलन स्टाइल है। जिसे देख के झांग मनीमन कह रहा होता है, the beast king fist technique, चाहे वो फुटवर्क हो या फिर मूव्स हो, ये पीएल फिस्ट से काफ़ी ज़्यादा एडवांस्ड है। इसी के साथ वो उस लेडी के मूव को देखते हुए कह रहा होता है, ये सच में मार्शल आर्ट का बहुत ही अच्छा सेट है। दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि वो लेडी उन तीनों मूव को करते हुए कह रही होती है, एप किंग स्टाइल के बहुत सारे वेरिएशन है। वो ये कह रही होती है कि तभी वो नीचे गिर जाती है, जो कि देखते हुए झांग भी काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है, जहाँ पे उसे उठाने के लिए आगे बढ़ता है। तभी वहाँ पर दो आदमी आते हैं और उस लेडी से कह रहे होते हैं, आखिर किसने तुम बीस्ट किंग क्लाउंस को यहाँ पे उड़ने की इजाज़त दी है, यहाँ से निकलो। उसके बाद सुनते हुए वो लेडी कह रही होती है, प्लीज़ मुझे माफ़ कर देना, मैं इसके बारे में नहीं जानती थी। फिर वहाँ पे एक दूसरा आदमी आता है और कह रहा होता है, बीस्ट किंग फिस्ट सच में ये बहुत ही ज़्यादा गार्बेज टेक्निक है, मैं तुम्हें ये सजेस्ट करूँगा कि तुम हमारी जिंगे मार्शल स्कूल में आओ। उसे देखते हुए झांग उससे कह रहा होता है, अच्छा तो तुम फाइव फोल्ड लाइटनिंग नील गाय हो, है ना? और गाइस ये वही पर्सन है जिसे Zhang Ping ने उसे ब्लैक स्मिथ शॉप में मारा था, जहाँ पे उसे देखते हुए वो पर्सन काफ़ी ज़्यादा गुस्सा होता है और उसे कह रहा होता है, तुम अब मरने वाले हो कमीने, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा। तुमने उस ब्लैक स्मिथ शॉप में जो किया तुम्हें उसका पे करना ही होगा, और ऐसा लगता है कि अब ऐसा करने का बिल्कुल सही टाइम है। इसी के साथ वो अपने दोनों गार्ड से कह रहा होता है, जियोंग डा और जियोंग एर जाओ उसे पकड़ो। तभी वो लेडी झांग के सामने आती है और कह रही होती है, मैं तुम्हें इसे बुली करने नहीं दूँगी। जो कि देखते हुए वो दोनों गार्ड्स काफ़ी ज़्यादा गुस्सा होते हैं और अपने मार्शल टेक्निक को एक्टिवेट करते हैं। दूसरी तरफ़ उन्हें देखते हुए झांग उन्हें एनालाइज करने लगता है, जहाँ पे वो उन दोनों की स्टेटस विंडो को देखता है, जहाँ पे दोनों ही लेवल फोर के होते हैं। जहाँ पे वो दूसरा पर्सन कह रहा होता है, रास्ते से हट जाओ छोटी सी लड़की, नहीं तो हम तुम्हें भी नहीं छोड़ेंगे। दूसरी तरफ़ झांग काफ़ी ज़्यादा घबरा जाता है और कह रहा होता है कि क्या इंटेलिजेंस और स्ट्रेंथ ये दोनों तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। इसी के साथ वो उसी लेडी के स्टेटस विंडो को देखता है, जहाँ पे हमें पता चलता है कि इस लेडी का नाम वांग जीमिन है। इसी के साथ इसकी लेवल थ्री है, जहाँ पर से देखते हुए झांग मनीमन कह रहा होता है, इसके पास काफ़ी ज़्यादा हाई पोटेंशियल है और ऐसा लगता है कि वो अपना पावर हाउस बना रही है, लेकिन अभी वो बहुत ही ज़्यादा परेशानी में है। इसी के साथ वो जिमिन के पेपर्स को उसी के हाथों में दे देता है, जहाँ पे वो उसे कह रहा होता है, ये प्रॉब्लम मेरी है तो मैं इसे संभाल लूँगा। तो उसकी बात सुनते हुए जिमिन उससे कह रही होती है, ये तीन लोग हैं, तुम इनके खिलाफ नहीं जीत सकते हो। तो झांग उससे कह रहा होता चिंता मत करो, और वैसे अभी अभी तुमने मुझे एप किंग स्टाइल को शो किया था, ऐसा लगता है कि इसे प्रैक्टिस करने का टाइम आ चुका है। तभी हम देखते हैं कि उनमें से एक गार्ड उसके ऊपर अटैक कर देता है, लेकिन वो काफी इजीली उसे डॉज करते हुए अपने फर्स्ट फॉर्म का यूज करता है और बहुत ही जोर से उसे किक करते हुए उस दूसरे पर्सन को पंच करता है। तभी लियो बैड गो आगे बढ़ता है और अपनी फाइव फोल्ड लाइटनिंग को यूज करता है, लेकिन तभी झांग आते हुए उसके मेन पार्ट पर बहुत ही जोर से किक करता है और उसे कह रहा होता है ये तो बहुत ही ज्यादा बुरा है, ऐसा लगता है कि मुझे हराना तुम लोगों के बस की बात नहीं है। इसी के साथ वो वांग जिमिन से कह रहा होता है चलो साइन अप करने के लिए बीस्ट किंग मार्शल स्कूल में कांटेक्ट करते हैं। उसकी बातें सुनते हुए वो उससे कह रही होती है क्या तुम सीरियस हो? तो झांग कह रहा होता है हाँ बिल्कुल। तो वांग जिमिन उससे कह रही होती है ये तो अनबिलीवेबल था, तुमने मुझे सिर्फ एक बार देखकर ही उस एप किंग स्टाइल को सीख लिया, तुम सच में कमाल के हो। इसी के साथ वो उसके आगे आती है और उससे कह रही होती है वैसे ये काफी ज्यादा अमेजिंग है, तुम्हारी मदद से मैं कुछ ही समय में और भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग बन सकती हूँ। जो कि देखते हुए झांग मनीमन कह रहा होता है तुम्हारे पास सेवन स्टार की पोटेंशियल है, तुम एटलीस्ट एक हाई लेवल की अवेकनर तो बन ही जाओगी, शायद तुम एपेक्स लेवल की भी बन सकती हो और हो सकता है कि किसी दिन मैं तुमसे मदद मांगू। इसी के साथ वो उसे देख रहा होता है और कुछ ही समय के अंदर वो दोनों बीस्ट किंग मार्शल स्कूल में आ जाते हैं, जहाँ पे वहाँ के स्टूडेंट्स को देखते हैं जो कि पागल हो रहे होते हैं। जहाँ पे एक पर्सन कह रहा होता है किसी ने इंस्ट्रक्टर को मार्केट प्लेस में देखा और एक पर्सन कहता है क्या इंस्ट्रक्टर वापस आ रहे हैं, आखिर अब हम क्या करें, मैंने तो अभी तक एप किंग स्टाइल के हाफ मूव को भी मास्टर नहीं किया है। दूसरा पर्सन कह रहा होता है हम लोग तो मरने वाले हैं। तभी और एक पर्सन उन लोगों के ऊपर हंस रहा होता है। दूसरी तरफ ये सब देखते हुए झांग कह रहा होता है आखिर यहाँ पे हर कोई इंस्ट्रक्टर से इतना ज्यादा डरा हुआ क्यों है? तो वांग जिमिन उससे कह रही होती है इंस्ट्रक्टर वाइड ही अपने थ्रोनेस के लिए लेजेंडरी है और जिस किसी ने भी अपने टास्क को कंप्लीट नहीं किया है उसे कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी। तो उसकी बातें सुनते हुए झांग उससे कह रहा होता है तो फिर तुम्हारे बारे में क्या, क्या तुम्हें पहले भी सजा मिल चुकी है? तो वो उससे कह रही होती है हाँ मुझे हर दूसरे दिन सजा मिलती रहती है, मैं यहाँ पे एक महीने से ज्यादा समय से हूँ लेकिन मैं अभी तक बेसिक मूव्स को भी सीख नहीं पाई हूँ। तो उसकी बातें सुनते हुए झांग मनीमन कह रहा होता है ये तो बहुत ही ज्यादा बेकार बात है। तभी अचानक से उनका मेन गेट खुलता है और वहाँ से एक आदमी अंदर आता है, जो कि देखते हुए वांग जिमिन झांग से कह रही होती है प्लीज सावधान रहना, वो आ चुके हैं। तभी हम देखते हैं कि वो इंस्ट्रक्टर अंदर आता है, जो कि देखते हुए झांग अपनी एनालाइज स्किल को एक्टिवेट करता है, जहाँ पे वो उसके स्टेटस विंडो को देखता है, जहाँ पे हमें पता चलता है कि इंस्ट्रक्टर का नेम बाई डी है और इसकी पोटेंशियल वन स्टार तक है, जहाँ पे ये एक हाई लेवल का अवेकनर है और इसकी लेवल 25 है, जिसे देखते हुए झांग मनीमन कह रहा होता है वो बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग है और इसकी लेवल 25 है, जहाँ पे वो लगभग सिस्टर सीसी के लेवल के आसपास होगा। तभी बाई डी उसके सामने आता है और उसे कह रहा होता है तुम वही किड हो है ना जिसने कल जिंगवी के जोकर को दूर हटा दिया था। तो ये सुनते हुए झांग उससे कह रहा होता है अगर मैं वही हूँ तो क्या होगा। तो ये सुनते हुए बाई डी उससे कह रहा होता है अच्छा तो चलो देखते हैं कि आखिर तुम किस चीज से बने हो। इसी के साथ वो उस पर अटैक कर देता है, जहाँ पे उस पर काफी सारे अटैक करता है, लेकिन झांग उसके हर एक अटैक को डॉज कर रहा होता है और उससे कह रहा होता है ऐसा लगता है कि तुम बहुत ही ज्यादा दूर जा रहे हो, मेरे जैसे न्यूबी पर अटैक करने का तुम्हारा क्या मतलब है। तो ये सुनते हुए बाइडी उससे कह रहा होता है एक न्यूबी, तो आखिर मैंने ऐसा क्यों सुना कि तुमने एक बार देखने के बाद ही एप किंग स्टाइल को मास्टर कर लिया। इसी के साथ वो काफी तेजी के साथ झांग पर पंच करता है, जो कि देखते हुए झांग भी घबरा जाता है। जहाँ पे मनीमन क्या रहा होता है, मैं इसे डॉच नहीं कर सकता। तभी हम देखते हैं कि बाइडी रुक जाता है और हंसते हुए से क्या रहा होता है, मुझे पहले इस पर यकीन नहीं हुआ था, लेकिन सच में तुम्हारे पास काफी अच्छे टैलेंट है बच्चे, लेकिन उसके लिए बहुत ही ज्यादा बुरा है जिसने तुम्हें ये सिखाया है, क्योंकि उसने अभी तक एप किंग स्टाइल को मास्टर नहीं किया है। खैर तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हें बाद में काफी सारे टेक्निक्स सिखाऊंगा। उसकी बात सुनते हुए झांग उससे कह रहा होता है थैंक यू इंस्ट्रक्टर। तभी इंस्ट्रक्टर बाकी सभी लोगों को देखते हुए कह रहा होता है खैर अब वो देखने का वक्त आ चुका है कि कौन अपने ट्रेनिंग को कैसे कर रहा है। इसी के साथ वो सभी लोगों से कह रहा होता है तुम में से हर कोई मेरे साथ लड़ोगे और जो मुझसे फाइट नहीं कर पाएगा वो 500 पुशअप करेगा और 10 माइल तक एक वेटेड वेस्ट के साथ रन करेगा। जो कि देखते हुए झांग मनीमन कह रहा होता है जैसे कि एक बॉडी एनहांसमेंट एबिलिटी अवेकनर से एक्सपेक्टेड था, सच में लोगों को बहुत ही ज्यादा ब्रूटल ट्रेनिंग देता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि वांग जिमिन झांग को टच करती है, जो कि देखते हुए झांग उससे कह रहा होता है क्या बताओ आखिर तुम्हें क्या हुआ है। तो ये सुनते हुए वो उससे कह रही होती है इंस्ट्रक्टर वो सच में मुझे अच्छे से नहीं सिखाता है, लेकिन वो तुम्हें पर्सनली ट्रेनिंग देगा, तो क्या तुम मुझे बाद में प्राइवेट में टीच कर सकते हो। तो उसकी बात सुनते हुए झांग उससे कह रहा होता जरूर, क्लास के बाद आयरन सोल ब्लैक स्मिथ की शॉप पर मुझसे मिलना, मैं तुम्हारा स्पेयरिंग पार्टनर बनूंगा। तो उसकी बात सुनते हुए वो काफी ज्यादा खुश होती है और उसे कह रही होती है क्या सच में, मैंने सोचा था कि तुम ना कह दोगे, लेकिन ये तो काफी अच्छी बात है। इसी के साथ झांग उसकी स्टेटस विंडो को देखता है, जहाँ पे वो उसकी एबिलिटीज को देखता है, जहाँ पे वो देखता है कि वांग जिमिन की लर्निंग एबिलिटी 90% तक डिक्रीज हो जाएगी, लेकिन किसी भी स्किल को बार बार प्रैक्टिस करने से उसकी ग्रोथ स्पीड 10% से 1000% तक इंक्रीज हो सकती है। जहाँ पे ये देखिए वो मनीमन कह रहा होता है इस लड़के की एबिलिटी बेसिकली किसी ऐसे पर्सन को टॉर्चर करने के लिए है जो कि उसे सिखाने वाला है, और मुझे लगता है कि मैं समझ चुका हूँ कि इस डॉक्टर वाईडी के पास इतना ज्यादा पेशेंस क्यों नहीं है। इसी के कुछ दिनों बाद हम देखते हैं जहाँ पे वो दोनों ब्लैक स्मिथ शॉप में होते हैं, जहाँ पे जिमिन अभी भी ट्रेनिंग कर रही होती है, जो कि देखते हुए झांग उससे कह रहा होता है तुम अभी भी गलत कर रही हो। अभी हम देखते हैं कि जिमिन फिर से नीचे गिर जाती है, तो उसे देखते हुए झांग मनी मन कह रहा होता है मैंने एप किंग स्टाइल को छोटे भाग में बांट दिया है और एक हर एक चीज को बार बार प्रैक्टिस करने से ये थोड़ी सी अच्छे तरीके से सीख रही है, लेकिन बीस्ट किंग फीस ये सच में कुछ अलग है। पिछले कुछ दिनों से लगातार इसके प्रैक्टिस करने के बाद मुझे लग रहा है कि मेरा लेवल बढ़ रहा है। तभी चौ की आवाज आती है जहाँ पे वो झांग से कह रहा होता है झांग पिंग मेरे छोटे भाई मैं वापस आ चुकी हूँ। तो उसकी बातें सुनते हुए झांग कह रहा होता है ये सिस्टर चो कुयांग है, तो तुम ट्रेनिंग करते रहो, मैं जाकर देखूंगा कि आखिर बाहर क्या हो रहा है। इसी के साथ वो बाहर जाता है जहाँ पे चो कुयांग उससे कह रही होती है यार वो तो बहुत ही ज्यादा करीब था और कुछ वजह से यहाँ पे शायद ही कोई म्यूटेंट और वाइल्ड बीस्ट बचा हुआ होगा। अभी वो झांग को देखती है और उसे कह रही होती है हमारे पास नॉर्थ ईस्ट फॉरेस्ट की गहराई तक घुसने के अलावा और कोई चॉइस नहीं था, और सबसे बढ़कर हमारा सामना वुल्व्स के एक झुंड से हुआ था और उनमें से हर एक स्ट्रॉन्ग वुल्व्स था। तो उसकी बातें सुनते हुए झांग कहते कि क्या तो क्या तुम ठीक हो? तो चो यांग उससे कह रही होती है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। हम अर्थ बोरिंग शावल को यूज करके छिपने में कामयाब रहे, जिसकी वजह से उन वुल्फ्स को अपना प्रे नहीं मिला और उन्होंने आसपास के जंगली जानवरों पर अटैक कर दिया और मैंने मौके का इंतजार किया और उन वुल्फ से एक बहुत ही अच्छा चीज छीन लिया। इसी के साथ वो एक वाइल्ड जेम बाहर निकालती है जिसकी क्वालिटी रेयर होती है, जहाँ पे वो उसे कह रही होती है, ये लो इसे पकड़ो, इसे देखने का मौका बार बार नहीं मिलता है। तो उसे देखते हुए झांग कह रहा होता है, ये एक वाइल्ड जेम है, है ना? उसके बाद सुनते हुए चो उसे कह रही होती, वाह तुम्हारी आंखें तो बहुत ही ज्यादा अच्छी है। ये छोटी सी चीज यहाँ तक एक छोटे से बच्चे को वाइंड ब्लेड्स और स्टॉर्म को महसूस करवा सकती है। इसी के साथ हम देखते हैं कि जैसे ही झांग उसे पकड़ता है उसे अजीब सी आवाजें सुनाई देती है। उसके चारों ओर एक ऑरा क्रिएट होने लगता है। उसे कई सारे लोगों की आवाजें सुनाई देती है, जो कि देखते हुए वो कहते हैं क्या यह आवाजें ये कैसी है। तभी हम एक आवाज सुनते हैं, यूई एर्शी मर चुकी है, ये कमीने इंसान कहीं के, ऐसा लगता है कि मैं आज उनमें से दो लोगों को खाने वाली हूँ। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि झांग की जो लेवल होती है वो बढ़ जाती है। इसी के साथ उसे एक न्यू स्किल मिलती है जो कि विस्पर ऑफ वाइंड होती है, यानी कि वो दस मील के रेडियस के अंदर किसी भी आवाज को सुन सकता है। जो कि देखते हुए वो कह रहा होता है ये सच में एक नई एबिलिटी है और ये बिल्कुल लास्ट टाइम का फायर डेवोरर एबिलिटी जैसा है। सच में ये तो काफी ज्यादा अच्छा है। तभी अचानक से उसे वह आवाज सुनाई देती है, यू लियो, उस दुकान में दो इंसान हैं, एक लड़की वांग जेमिन और एक लड़का, और मुझे लगता है कि लड़का वही पर्सन है जिसने अकेडमी डॉर्म में हमारे हाईनेस को परेशानी में डाला था। ये लोग काफी ज्यादा स्वादिष्ट लग रहे हैं, मैं आज दोपहर को इन्हें खाऊंगी। जो कि देखते हुए झांग काफी ज्यादा हैरान होता है और मन मन कहते हैं क्या ये सब क्या था, क्या ये वही सेलेस्टियल फॉक्स है? तभी वो आवाज कह रही होती है, वो लड़का मेरा होगा, तुम वांग जेमिन को ले सकते हो। जो कि देखते हुए झांग कह रहा होता है क्या हमें हंट किया जा रहा है। सीन चेंज होता है, हम लियो को देखते हैं जो कि नहा रही होती है। तभी उसके पास जो जेड पेंडेंट होता है वो अचानक से ग्लो करने लगता है, जो कि देखते हुए वो कह रही होती है ये तो अच्छा नहीं है, ऐसा लगता है कि Zhang Ping वो खतरे में है। दूसरी तरफ हम देखते हैं Zhang Ping अपनी फायर डेवोरर स्किल को एक्टिवेट करता है, जहाँ पे वो अपने जेड पेंडेंट को गर्म करने लगता है और मनी मन कह रहा होता है काफी समय हो गया है, आखिर वो सिस्टर अभी तक आई क्यों नहीं। मैं महसूस कर सकता हूँ कि उन दोनों नेचुरल ऑर्डर फॉक्सेस की पेशेंस खत्म हो रही है, वो जल्दी यहाँ पे कभी भी आते ही होंगे। तभी जो उससे कह रही होती है आखिर तुम्हारे साथ क्या गलत है झांग, क्या तुम ठीक हो? तो झांग मनी मन कह रहा होता है वो दोनों इंटरमीडिएट रैंक के नेचुरल ऑर्डर फॉक्सेस है और मैं सिस्टर कियांग के हेल्प से भी उनके खिलाफ जीत नहीं सकता हूँ। इसी के साथ वो उससे कह रहा होता है वैसे सिस्टर कियांग जब आप वापस आए तो क्या आप अंकल लियो से मिले? आप ऊपर जाकर उन पर नजर क्यों नहीं डालते? मैं जाके तुम लोगों के लिए कुछ खाना लेके आता हूँ। तो कुयान उसका कंधा पकड़ती है और उससे कह रही होती है तो फिर ठीक है जल्दी करना, वैसे भी काफी टाइम हो गया है, मैंने कुछ अच्छा नहीं खाया है। और इसी के साथ मैं उस वाइन जेम को अपने साथ ही रखती हूँ। तो ये सुनते हुए वो उसे कह रहा होता है हाँ जरूर इसे अपने साथ ही रखो। इसी के साथ वो उसे बाय कहते हुए मनी मन कह रहा होता है इसी बीच में वांग जेमिन को यहाँ से ले जाऊंगा।
नहीं तो वो लोग सिस्टर कुयांग और अंकल लियो को भी इसमें घसीट लेंगे। इसी के साथ वो स्मिथी बैकयार्ड में आता है, जहाँ पे हम जिमिन को देखते हैं जो कि प्रैक्टिस कर रही होती है और उसे कह रही होती है, झांग पिंग मेरे पोस्चर को देखो, क्या मैं इसे ठीक से कर रही हूँ? तभी झांग उसके हाथ को पकड़ते हुए उसे ले जा रहा होता है, जहाँ पे उसे कह रहा होता है चुप रहो और अभी मेरे साथ आओ। तो वो उसे कह रही होती कि क्या आखिर तुम्हारे साथ क्या गलत है। तभी हम देखते हैं कि उनके सामने वो सेलेस्टियल फॉक्सेस आ जाते हैं, जिनमें से एक उनसे कह रहा होता है आखिर तुम दोनों कहाँ पे जा रहे हो। लेकिन ये दोनों मॉन्स्टर्स सिर्फ झांग की नजरों में ही मॉन्स्टर्स थे, बट जिमिन की नजरों में वो दोनों उसके मॉम डैड थे। और ऐसा इसलिए है क्योंकि ये सेलेस्टियल फॉक्स अपना भेस बदल सकते हैं और लोगों को मैनिपुलेट कर सकते हैं। हम देखते हैं जिमिन उन दोनों को देखते हुए कह रही होती है, मॉम डैड आप दोनों यहाँ पे क्यों हो? तभी झांग उसे रोकते हुए कह रहा होता है उनके पास मत जाना। तो उसे देखते हुए जिमिन उससे कह रही होती है झांग पिंग वो मेरे मॉम डैड है और ये बिल्कुल ठीक है, मैं उनके पास जा सकती हूँ। दूसरी तरफ हम देखते हैं झांग उन दोनों को एनालाइज करता है, जहाँ पे उसे पता चलता है कि वो दोनों नेचुरल ऑर्डर के म्यूटेटेड फॉक्स है, जिनमें से एक की लेवल 15 है और दूसरे की लेवल 16 है। जहाँ पे वो आदमी कह रहा होता है जिमिन तुम्हारे बगल में खड़ा ये पर्सन आखिर ये कौन है और ऐसा क्यों लगता है कि वो हमसे डर गया है। तो जिमिन कह रही होती है ये मार्शल आर्ट स्कूल में मेरा एक दोस्त है। तो झांग उसे पीछे हटा रहा होता है। तभी अचानक से उस जगह में डार्क स्पेस फैल रही होती है, जहाँ पे झांग और जिमिन दोनों ही उस डार्क स्पेस के अंदर जा रहे होते हैं, जो कि देखते हुए झांग बहुत ही ज्यादा खुश होता है और कहता है एक डार्क स्पेस ये तो बहुत ही ज्यादा बढ़िया है। दूसरी तरफ जिमिन बहुत ही ज्यादा घबरा रही होती है और कह रही होती है ये सब क्या हो रहा है। तभी हम देखते हैं कि वो दोनों उनके ऊपर अटैक कर देते हैं, जिसे देखते हुए झांग जिमिन को पकड़ लेता है और उसे पकड़ते हुए उन मॉन्स्टर्स के अटैक को अपने ऊपर ले लेता है, जहाँ पे वो बहुत ही ज्यादा जख्मी होता है। और इसी के साथ वो दोनों उसे डार्क स्पेस में जाके नीचे गिरते हैं। जहाँ पे उसे देखते हुए जिमिन उससे कह रही होती है झांग पिंग क्या तुम ठीक हो? तो वो उससे कह रहा होता है हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तभी हम देखते हैं कि वो दोनों मॉन्स्टर्स भी उस डार्क स्पेस के अंदर पहुंच जाते हैं, जो कि देखते हुए जिमिन कह रही होती है डैड आखिर तुम ऐसा क्यों कर रहे हो? तभी झांग उससे कह रहा होता है जिमिन उनके क्लोज मत जाना, ये म्यूटेटेड बीस्ट है। दूसरी तरफ वो मॉन्स्टर्स कह रहे होते हैं अच्छा तो ये हमारे असली रूप को देख सकता है। तो दूसरा मॉन्स्टर आगे बढ़ते हुए कह रहा होता है तो फिर ठीक है, हम इसे जिंदा नहीं रहने दे सकते हैं। इसी के साथ वो झांग पर अटैक करता है, जहाँ पे झांग बहुत ही मुश्किल से उसके अटैक को काउंटर करता है। जहाँ पे वो मनीमन कह रहा होता है ये तो काफी ज्यादा तेज है, मैं इसके अटैक से बच नहीं सकता हूँ, क्या हमारे लेवल के बीच का अंतर यही है? दूसरी तरफ हम देखते हैं कि वो दूसरी मॉन्स्टर जिमिन से कह रही होती है जिमिन मेरी क्यूट लड़की, आखिर तुम मुझसे दूर क्यों भाग रही हो? तो ये देखते हुए झांग मनीमन कह रहा होता है ये तो बहुत ही ज्यादा बुरा है, वो दूसरा वो जिमिन के पास जा रहा है, मुझे उसे रोकना होगा। लेकिन तभी वो अपने सामने उस दूसरे मॉन्स्टर को देखता है जिससे वो बहुत ही मुश्किल से निपट रहा होता है। जहाँ पे वो मनीमन कहता है नहीं मैं ऐसे उसे रोक नहीं सकता हूँ। तभी हम देखते हैं कि वहाँ पे लियो आती है और कह रही होती है झांग पिंग साइड हटो और इसी के साथ वो अपने आइस टेक्निक का यूज़ करती है और उन दोनों मॉन्स्टर्स को अपने आइस से अटैक करती है और उन्हें घायल कर देती है। यहाँ पे वो काफ़ी तेज़ी के साथ आगे बढ़ते हुए उन मॉन्स्टर्स पे अटैक करती है और झांग से कह रही होती है, क्या तुम ठीक हो? उसी तरफ़ ये सब देखते हुए जिमिन उससे कह रही होती है, क्यों? तुमने मेरे मॉम डैड को क्यों मारा? तो झांग उससे कह रहा होता है, वांग जेमिन, वो तुम्हारे मॉम डैड नहीं है, ये बस नेचुरल ऑर्डर फॉक्सेस है जिन्होंने तुम्हारे मॉम डैड का रूप लिया है। दूसरी तरफ़ जिमिन की हालत बहुत ही ज़्यादा खराब होती है। वो कह रही होती है, नहीं, तुम दोनों मुझसे झूठ बोल रहे हो, ये दोनों मेरे मॉम डैड है। तो ये देखते हुए झांग लियू से कह रहा होता है, सिस्टर सीसी, आखिर नेचुरल ऑर्डर फॉक्सेस अपने ट्रू फॉर्म में वापस क्यों नहीं आए? तो वो उससे कह रही होती है, सिटी में king rank natural order fox भी हो सकती है, जो कि इन लोगों के टैलेंट को इनहेंस कर रही है। इसीलिए जो लोग लोअर लेवल पर है वो भी आसानी से एक हाई रैंक के अवेकन को फूल बना सकते हैं। और जिन्हें हमने पहले मारा था वो अपने असली रूप में इसलिए आ पाई क्योंकि हमने उन्हें सिटी के बाहर मारा था। तो उसकी बातें सुनते हुए झांग मनीमुन कह रहा होता है, अगर ऐसा ही केस है तो क्या सिर्फ़ मैं अकेला हूँ जो कि इनके ट्रू फॉर्म को देख सकता है? इसी के साथ वो आगे बढ़ते हुए उन मॉन्स्टर्स के मास्क को निकालता है और जिमिन से कह रहा होता है, वांग जिमिन, इन दोनों म्यूटेटेड बीस्ट ने तुम्हारे पेरेंट्स को मारा है और उनका रूप ले लिया, यही सच है। तो ये सब देखते हुए जिमिन रो रही होती है और कहती है, ऐसा नहीं हो सकता। इसी के साथ ये जो एपिसोड है वो यहाँ पर खत्म होता है। माफ करना, ये एपिसोड थोड़ा सा छोटा था, बट क्या करे, इतना ही चैप्टर आया है और मैं आगे भी इसे कंटिन्यू करते रहूंगा क्योंकि मुझे ये सीरीज बहुत ही ज्यादा अच्छा लगी है। और बाकी पिछले सीरीज के बारे में चिंता मत करो, मैं उसे पूरा करूंगा, चाहे व्यूज आए या फिर ना है, लेकिन वीडियो थोड़ी सी लेट आ सकती है क्योंकि अगर व्यूज ही ना है तो अर्निंग कैसे होगी। तो इसलिए मैं बाकी सीरीज को भी कंटिन्यू करते रहूंगा और पिछले सीरीज को भी कंटिन्यू करते रहूंगा। इसी के साथ अगर तुम्हें गॉड समनर चाहिए तो प्लीज इस वीडियो में 500 कमेंट कर दो, फिर मैं कल परसों गॉड समनर का वीडियो भी ला दूंगा। तो अब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।